फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सब बढ़िया चल रहा होगा और एग्जाम की तैयारी। मेरा नाम है विकास। अपकमिंग एग्जाम के लिए स्पेशली session हो रहे हैं जिसमें मैं Maths ले रहा हूं। तो Maths session में हम कुछ अच्छी बातचीत करेंगे जिससे कुछ छोटे मोटे कंसेप्ट जानेंगे और कुछ ऐसे क्वेश्चन जरूर करेंगे जो आपके एग्जाम में मतलब एक फिक्स पैटर्न पे आते ही आते हैं। जैसे किसी की तैयारी ना हो और अगर किसी ने उन क्वेश्चन को ना देखा हो तो लास्ट मोमेंट पे इन क्वेश्चन को एक बार देखने पर भी आप एग्जाम में इजीली इन्हें डील कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर कॉपी पेन एकदम रेडी रख लीजिए और आइए शुरुआत करते हैं आज के session को। ठीक है, तो आज के session का पहला सवाल है आपकी स्क्रीन पे ये देखिए, मिसलेनियस कैटेगरी के हैं, इसमें सारे तरह के क्वेश्चन है। कल आपने देखा होगा, तो इसमें टू डी भी है, थ्री डी भी है, अंक गणित भी है, नंबर सिस्टम भी है, प्रॉफिट लॉस भी है, परसेंटेज भी है। जितने तरह से जो जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं हमने सबको एक एक दो दो क्वेश्चन लिए हुए हैं। ठीक है, तो चलिए आज क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा जो सीरियल है वो ऊपर नीचे हो गया है, तो क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। नंबर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर 44 है, तो बहुत सारे क्वेश्चन है हमारे पास आज करने के लिए, तो थोड़े आसान सवालों से हम हल करते हैं ताकि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बूस्ट होता रहे। मोदी जी की तरह नहीं, मोदी जी कहते हैं कि थोड़ा पहले कठिन सवाल करना चाहिए, है ना। मोदी जी कठिन करते थे, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, आसान सवाल। ठीक है, तो आइए तैयार हो जाइए और स्क्रीन पर आपके पहला सवाल दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 44 के नाम से। ठीक, तो आज के session का पहला सवाल है ये, कह रहा है the product of the place value of two sixes in seven eight six three six four. एक संख्या दी गई है आपको ये सात आठ छह तीन छह चार में दोनों छह के स्थानीय मानों का गुणनफल क्या होगा, बताइए। अच्छा हाँ, सबसे जरूर जरूरी बात कि आप video को एक बार शेयर जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, अभी आठ से दस राम सर ने क्लास ली है, तो हो सकता है दो घंटे क्लास लेने के बाद कुछ लोग पानी पीने या नाश्ता करने चले गए होंगे, उनको जल्दी से रिमाइंडर दे दीजिए कि दस बज गया है और विकास सर की क्लास स्टार्ट हो गई है, तो आओ शुरू करते हैं, है ना। आइए, तो संख्या क्या है आज देखिए पीपीटी थोड़ी सी बदली हुई है, उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आएगी। ठीक है, नंबर है seven eight six three six four, इसमें स्थानीय मान बताना है। तो स्थानीय मान किसका बताना है, छह का। तो स्थानीय मान अगर किसी ने पढ़ा है तो आसान है, ये समझता होगा, नहीं तो आप संख्या जिस अंक का निकालना है वो अंक लिख लीजिए और उस अंक के बाद जितने अंक हो उतने ही जीरो। तो यह इस छह का स्थानीय मान क्या होगा, छह हजार। इस छह का स्थानीय मान कैसे निकालेंगे, छह लिख लेंगे और छह के दाहिनी तरफ कितने अंक हैं, एक, तो एक जीरो आ जाएगा। तो आपसे कह रहा है कि जो दोनों छह के स्थानीय मान आपने निकाले हैं उनका गुणनफल बताइए। तो छह छंग छत्तीस, गुणनफल में जीरो जितनी बार आता है उन सबको लिख लिया जाता है। तीन और एक चार बार आया है तो चार बार हम लिख लेते हैं ये। तो यहां पर सही उत्तर क्या होगा, छत्तीस के साथ चार जीरो, मतलब ऑप्शन नंबर सी। कल भी बहुत सारे ऑप्शन चाउमीन बन रहे थे, आज चाउमीन से शुरुआत हो रही है। तो चलिए नेक्स्ट सवाल।
ये आइए question number two, question number two, amongst the following fraction the largest and the smallest fraction respectively are. निम्नलिखित में से सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न कौन सी है? तो आइए बताइए, ये भिन्नों का एक समुच्चय दिया गया है आपको, इसमें से आपको बताना है सबसे बड़ी या सबसे छोटी। तो भिन्नों को बताने के बहुत तरीके हैं, लेकिन मैं आपको एक इस तरह से बताता हूं। जैसे मान लीजिए कहीं पर यह लिखा हुआ है ये, और आपको बताना है कि ये बड़ी है कि ये बड़ी है। तो आप किसी भिन्न की जब तुलना करते हैं तो आप उसे सरल कर सकते हैं। कैसे? अंश को लिखकर अंश और हर में जो अंतर है वो नीचे लिख सकते हैं। क्या कहा मैंने? अंश को लिख लीजिए और अंश और हर में जो अंतर है 25 और 29 में क्या अंतर है? 4, वो आप लिख सकते हैं। किसी भी भिन्न को इस तरह से सरल कर देने पर उसकी तुलना में कोई फर्क नहीं पड़ता है। मतलब जो बड़ी होगी वो तब भी बड़ी कहलाएगी, जो छोटी होगी वो तब भी छोटी ही होगी। अब क्या है, अब इन्हें सरल करना आपके लिए आसान है। तीन अट्ठे चौबीस और ये चार छंग चौबीस, तो आठ छह से बड़ा है, इसका मतलब ये वाली भिन्न इस वाली भिन्न से बड़ी होगी। तो ये एक सदाबहार तरीका है, नहीं तो अन्य कई तरीके हैं। जब हम भिन्न और दशमलव पर सेपरेट क्लास लेंगे यूपी टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तब वहां पर आपको सिखाएंगे, ठीक है। तो आइए यहां पर थोड़ा सा हल करके देखते हैं। तो इसे कैसे कर सकते हैं? तीन बटे में तीन और चार का अंतर एक, छह बटे में सात का मतलब छह बटे में छह और सात का अंतर एक, एक बटे में दो, एक बटे में एक और दो का अंतर एक, दो बटे तीन का मतलब क्या है? दो बटे में दो और तीन का अंतर एक, चार बटे में पांच लिखा हुआ है मतलब चार बटे में चार और पांच का अंतर एक, पांच बटे छह का मतलब है पांच बटे पांच और छह का अंतर एक। तो देखिए सबके नीचे एक है, मतलब एक आप लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सबसे बड़ी भिन्न कौन सी हुई? ये वाली, और सबसे छोटी भिन्न कौन सी हुई? ये वाली, है ना। तो सबसे छोटी और सबसे बड़ी मतलब दूसरे और तीसरे नंबर वाली है, छह बटे सात और एक बटे दो। देखिए रिस्पेक्टिवली शब्द लिखा हुआ क्रमशः, इसका मतलब सबसे बड़ी पहले मानी गई है तो सबसे बड़ी वाली पहले, क्योंकि जैसा ये विकल्प है वैसे ये विकल्प है, लेकिन क्रमशः शब्द का इस्तेमाल किया गया है, तो आंसर क्या होगा? ए। एक बार कमेंट्स में देख लेता हूं कि आपके उत्तर जो आ रहे हैं वो सही आ रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो अमन माहेश्वरी ने बिल्कुल सही उत्तर दिया, रवि चौहान आ चुके हैं, अदिति आ गई हैं, वाईके आ गए हैं, अदिति भारद्वाज भी आ चुके हैं, अनामिका मैथ्स मस्ती, सभी लोगों का स्वागत है। A very good morning to all of you. आइए चलिए, ये पैटर्न पर बेस्ड एक सवाल है, पैटर्न पर बेस्ड सवाल है। पैटर्न हमें सोचने का बहुत मौका देता है कि कितना कुछ हम सोच सकते हैं, जितना कुछ हमने सोचा है उन सबको आधार बनाकर कितना ज्यादा हम सोच सकते हैं उनका मौका देता है। इसलिए पैटर्न के भी एक क्वेश्चन KVS, CTET इन सब में हमेशा आते रहते हैं, आप देखते होंगे। तो बताइए पैटर्न को देखिए तथा निम्नलिखित पर आंसर दीजिए। तो पैटर्न को अगर आप देख रहे हैं तो एक प्लस तीन चार, तीन और एक चार पांच नौ, तीन एक चार पांच नौ सात सोलह। तो हमें यह समझ में आ गया कि जो संख्याएं लिखी गई हैं उन्हीं का योगफल हमें बताना है, है ना। लेकिन आप देख रहे हैं यहां से इनको जोड़ना, ऐसा नहीं कि आप कर नहीं सकते हैं कि, लेकिन इनको जोड़ना भी अपने आप में एक सवाल है कि क्या इतना जोड़ने के लिए मैं एग्जाम में तैयार हूं। अगर आप कहते हैं हाँ, तो ये सत्रह पता नहीं कितने आगे तक जा सकता है, कल को बोर्ड भर जाएगा। अगर बोर्ड भर जाएगा आप कर सकते हैं, तो बोर्ड पार करके दीवार में निकल सकती है संख्या, है ना। तो कहां तक हम जोड़ सकते हैं। तो पैटर्न का मतलब है कि एक पैटर्न एक कुछ ऐसा संख्याओं के बीच संबंध बन रहा होगा जिससे आपको पांच, पंद्रह, बीस अनंत संख्याएं दे दी जाए, आप तब भी जवाब दे सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि पहले पर दो ही पद हैं, पहले पद कितने हैं? दो। यहां पर पद कितने हैं? तो आप कहेंगे तीन। यहां पर पद कितने हैं? आप कहेंगे चार। यहां पर पद कितने हैं? तो आप कहेंगे पांच। तो जितने पद हैं उन्हीं का वर्ग योगफल में आ रहा है, जितने पद हैं उसी का वर्ग आ रहा है, जितने पद हैं उसी का वर्ग आ रहा है, जितने पद हैं उसी का वर्ग आ रहा है। तो यहां पर पद कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ। तो यहां पर है पदों की संख्या नौ। तो जो मुझे सम मिलेगा वो क्या मिलेगा? नौ का वर्ग मतलब इक्यासी। तो सही उत्तर क्या होगा? सी, इक्यासी। ठीक, तो आप देख रहे हैं ये पहली दो विषम संख्या थी, ये पहली तीन विषम संख्या थी, ये पहली चार विषम संख्या थी, ये पहली पांच विषम संख्या थी। तो कहा जाता है कि अगर शुरुआत से विषम संख्या को जोड़ो, पहली n विषम संख्याओं का योग, अगर शुरुआत से विषम संख्याएं हैं तो प्रथम विषम संख्याओं का योग क्या होता है? जितनी संख्याएं हैं उन्हीं का वर्ग। तो अगर शुरुआत से n संख्याएं दी गई हैं तो n संख्याओं का योग क्या होगा? N स्क्वायर। ठीक है, तो ये बात हमें पता होनी चाहिए। चलिए, रवि चौहान का भी उत्तर सही आ गया, बयालीस का इक्यावन होगा। वाई के सूर्यवंशी का भी बिल्कुल सही उत्तर आया है। अमन माहेश्वरी का भी बिल्कुल सही उत्तर आया है, फोर्टी, अच्छा वो फोर्टी फोर का जवाब दे रहे हैं। ठीक है, आइए, तो ये थे हमारे आसान सवाल। अब हम बिल्कुल शुरुआत से लेते हैं अपने session को।
ये तो आ गया है हमारे इस पीपीटी का क्वेश्चन नंबर वन। चलिए बताइए, इस तरह के सवाल आ सकते हैं और बहुत ही आसान होते हैं, बस थोड़ा सा पेशेंस आपको देखने की जरूरत है बस। तो कह रहा है सवाल कि an article is marked 25% above its cost price, if a discount of 25% is given on the mark price then there is a, किसी वस्तु का मूल्य उसके क्रय मूल्य से 25% अधिक पर अंकित किया जाता है। यदि वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर 25% छूट देकर बेचा जाता है तो हानि और लाभ जिस तरह से ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कौन सा सही होगा। ठीक है, मैंने आपसे कल क्या कहा था, अगर आप व्यवहारिक प्रश्न है ये सब, अगर आप व्यवहारिक रूप से तैयार हैं, अगर आप शॉपिंग करते हैं, मार्केट में जाते हैं और आप कितने का लेते हैं, कितने का लेकर आ रहे हैं, कितने का बेच रहे हैं, अगर इन सब में आपको कोई दिक्कत नहीं होती और आप इसको व्यवहारिक रूप से समझ सकते हैं तो इन सवालों को आप बड़े आसानी से कर सकते हैं। जैसे जब डिस्काउंट और लाभ दोनों की बात की जाए सवाल में तो तीन ही शब्दावली है, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य और अंकित मूल्य। आप तीनों को लिख लीजिए, सीपी, एसपी और एमपी। यहां पर क्या कह रहा है, 25% किसी वस्तु का मूल्य, मूल्य मतलब अंकित मूल्य से होता है, अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से 25% अधिक पर अंकित किया जाता है। तो कल हमने क्या सीखा था, हमने सीखा था कि 25% को अगर सरल करेंगे तो 25 बटे में 100 मतलब एक बटे चार। अगर मैं चार रुपए क्रय मूल्य मान लूं तो चार का 25% क्या होगा, एक, एक अधिक अंकित किया जा रहा है। इसका मतलब कि अगर चार सीपी है तो एक अधिक अंकित किया जा रहा है क्या, अंकित मूल्य, तो अंकित मूल्य कितना होगा, पांच। और मैंने आपको कल ये बताया था कि परसेंटेज वैल्यू अनुपात दिखाती है। जैसे यहां पर है कि अंकित मूल्य पर 25% छूट देकर, अब अगर 25% का मतलब डिस्काउंट के रूप में हम समझें तो क्या समझेंगे कि चार रुपए अगर अंकित मूल्य है तो एक रुपए डिस्काउंट मिलता है। अगर, अगर चार रुपए अंकित मूल्य है तो एक रुपए डिस्काउंट मिलता है, और एक रुपए डिस्काउंट देकर अगर मैं सामान को बेचूंगा तो सामान बिकेगा कितने में, तीन रुपए में। तो जो डाटा दिए थे उसके हिसाब से हमने अनुपात सेट कर लिया कि सीपी और एमपी का अनुपात है चार अनुपात पांच, एसपी और एमपी का अनुपात है तीन अनुपात चार। ये व्यवहारिक रूप से हो गया। अब गणित का इस्तेमाल कर लेते हैं थोड़ा सा। गणित कहती है, गणित कहती है कि गणित कहता है कि जो भी मान हो एक ही संख्या के वो बराबर होने चाहिए। इसका मतलब इसी सवाल में एमपी जो भी होगा उसका मान एक ही होगा, मतलब या तो पांच होगा या तो चार होगा। सवाल में अगर अंकित मूल्य पूछा जाए तो कोई पांच रुपए बताएगा, कोई चार रुपए बताएगा, ऐसा तो नहीं हो सकता है। तो अंकित मूल्य मस्ट बी सेम, तो हम बराबर कर लेते हैं। और गणित में दो संख्याओं को बराबर करने के लिए एक मापदंड है एलसीएम। कभी भी दो, तीन, चार, पांच किसी भी संख्याओं को अगर समान करना है तो हमारे पास मापदंड है एलसीएम। पांच और चार का एलसीएम क्या होगा, बीस। इसका मतलब यहां चार से गुणा कर दूं तो यहां पांच से गुणा कर दूं तो मेरा एमपी क्या हो जाएगा, बीस।
गणित मैंने कर ली। अब गणित के इनपुट देने पर कुछ ना कुछ आउटपुट आ रहा होगा। आउटपुट ये आ रहा होगा कि इन दोनों का अनुपात था, इस अनुपात के पद में चार से गुणा हुआ है तो यहां भी चार से गुणा होगा, तो सीपी कितना बन गया सोलह। यहां पांच से गुणा हुआ है तो यहां पांच से गुणा होगा, तो एसपी कितना बन जाएगा पंद्रह। तो मुझे सीपी, एसपी और एमपी का अनुपात प्राप्त हो गया सोलह अनुपाते पंद्रह अनुपाते बीस। सवाल में कह रहा है कि बताओ लाभ हो रही है हानि, तो मैंने कहा कि सोलह रुपए का सामान बेचा जा रहा है पंद्रह रुपए में, ज्यादा में खरीद कर कम पर बेचा जा रहा है, इसका मतलब हानि होगी। और कितने की हानि हो रही है, एक यूनिट की। तो कह रहा है परसेंटेज बताओ, तो एक यूनिट की हानि हो रही किस पर, हमेशा क्रय मूल्य पर, और परसेंटेज बताना है इसलिए सौ से गुणा, इसे ही सरल करेंगे तो मेरा उत्तर आ जाएगा। और उत्तर क्या होगा, चार चौके सोलह, चार से काटेंगे पच्चीस चौके सौ, पच्चीस बटे चार का मतलब है चार छंग चौबीस, एक बच गया, छह सही एक बटे चार प्रतिशत। तो ये आ गया मेरा उत्तर, छह सही एक बटे चार ये दिया हुआ है और हानि में दिया हुआ है, तो मेरा आंसर क्या होगा सही, B. B is the right answer. Ravi Chauhan का भी उत्तर आ गया बी, बहुत बढ़िया। मैथ्स मस्ती, वाई के सूर्यवंशी, वन का ए, अरे वन का ए नहीं, वन का बी, ठीक। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन। अगर किसी भी तरह का कोई डाउट हो तो पूछ, पूछने में बिल्कुल भी बेच क्या है ना, ठीक है। अगर आपको लगता है कहीं पर कुछ पूछना चाहिए तो आप जरूर पूछें, कमेंट्स करें। सवाल निकलने से पहले ही पूछें, क्योंकि एक बार सवाल आगे हो जाता है तो वापस आकर आपको केवल समझाने पर अन्य जो बच्चे हैं उनमें थोड़ा सा होता नहीं, डाइवर्सिटी आ सकती है, ठीक है। तो आइए अगले सवाल पे चलते हैं। ये है question number two. Question number two, the value of this. अब ये क्या है, ये बीच में x नहीं है, ये गुणा है, ठीक है, बीच में क्या है, गुणा है। तो under root seven six eight into under root three two six seven बटे में अंडर रूट वन फोर फोर, ठीक। जैसे एक सौ चौवालीस का वर्गमूल मुझे पता है क्या होता है, बारह। तो अगर मुझे इन दोनों का याद है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी, है ना। अगर इन दोनों का मुझे याद है तब तो कोई दिक्कत होगी नहीं। अगर नहीं है तो कल हमने एक शब्द पढ़ा था अभाज्य गुणनखंड। जब भी कभी भी वर्गमूल निकालना होता है तो हम अभाज्य गुणनखंड का इस्तेमाल करते हैं। अभाज्य गुणनखंड कैसे निकालते हैं, सेवन सिक्स एट, और इसके अभाज्य गुणनखंड कर देंगे। क्यों करते हैं उसको बता रहा हूं। दो तिहाई छह, दो अट्ठे सोलह, दो चौके आठ, फिर दो से काटेंगे, दो एक कम दो, दो नौ अट्ठारह, दो दूनी चार, फिर दो से काटेंगे, दो नौ अट्ठारह, दो छंग बारह, फिर दो से काटेंगे, दो चौके अड़तालीस, मतलब दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से काटेंगे चौबीस बार में कट जाएगा, फिर दो से काटेंगे बारह बार में कट जाएगा, फिर दो से काटेंगे छह बार में कट जाएगा, और फिर दो से काटेंगे तो तीन बार में कट जाएगा, फिर तीन बार में काटेंगे एक बार में काट कट जाएगा। ठीक है, ये इसलिए करते हैं कि अगर अंडर रूट फोर है और मैं चार के अभाज्य गुणनखंड कर दूं तो मुझे दो गुणे दो मिल जाएगा। करणी के अंदर अगर जोड़े में संख्या है तो वो बाहर निकल सकती है, तो आ जाएगा उत्तर दो। अगर यही अंडर रूट आठ आ जाए तो मैं कहूंगा दो दूनी चार दूनी आठ, इस दो के पास जोड़ा है तो ये दो बाहर आ जाएगा, एक दो अकेला है तो वो करणी में ही फंसा रहेगा। तो आठ का वर्गमूल अगर हम निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, टू रूट टू। ये सब क्या है, हम वर्गमूल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये बात आप समझ गए। तो जब भी हमें किसी संख्या का वर्गमूल निकालना होता है तो हमारे पास दो रास्ते हैं, जिसमें एक है अभाज्य गुणनखंड। तो अभाज्य गुणनखंड ये बताता है कि जोड़ों में संख्या बन रही है या नहीं बन रही है। तो आप मुझे बताइए, तो जब मैं सेवन सिक्स एट का अभाज्य गुणनखंड करूंगा तो कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, दो आठ बार आया है और तीन कितनी बार आया है, एक बार। ये इस तरह से। इसी तरह से थ्री टू सिक्स सेवन का कर लेते हैं, थ्री टू सिक्स सेवन का। ठीक, दो से नहीं कटेगी, तीन से काटेंगे, तीन एक कम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से काटेंगे, तीन त्रिक्का नौ, तीन छह अठारह, तीन त्रिक्का नौ, फिर तीन से काटेंगे, तीन एक कम तीन, तीन दूनी छह, तीन एक कम तीन, और ग्यारह से अब कटेगा, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, फिर ग्यारह एक कम ग्यारह। तो इस तरह से आपने थ्री टू सिक्स सेवन का वर्गमूल निकाला। तीन कितनी बार आया, तीन बार, और ग्यारह कितनी बार आया, दो बार। तो हम इस बात को जानते हैं कि करणी के अंदर वही संख्या निकल सकती है जो जोड़ों में हो। तो यहां दो कितने हैं, आठ, दो कितनी बार है, आठ बार, तो दो चार बार बाहर निकल जाएंगे, और तीन एक ही बार है तो तीन करणी में फंस जाएगा। यहां पर तीन तीन बार है, दो तो बाहर निकल जाएंगे, तो दो तीन बाहर निकलेगा तो एक तीन बाहर निकल जाएगा और एक तीन अंदर फंस जाएगा। ग्यारह का दो जोड़ा है तो ग्यारह बाहर आ जाएगा। ठीक, तो ये आ गया इसको सरल करने पर। तो इसे सरल करने पर क्या आया, इसे सरल करने पर आया दो चार बार है गुणे रूट थ्री से रूट थ्री में गुणा हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, तीन, तीन आ जाएगा दो बार और ग्यारह आ जाएगा एक बार, और नीचे क्या है एक सौ चौवालीस का वर्गमूल मतलब बारह। तो इसे ही सरल कर लेते हैं, कोई ना कोई उत्तर हमें मिल ही जाएगा। तो आइए, एक तीन से काट देते हैं, तीन चौके बारह, और ये चार से काटेंगे, चार चौके सोलह, तो ये आ गया ग्यारह तिहाई तैंतीस, और तैंतीस चौके, तो तैंतीस का चार में गुणा करेंगे, चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह और एक तेरह, तो आंसर कितना आ गया एक सौ बत्तीस। आंसर कितना आ गया एक सौ बत्तीस। तो हो सकता है कि आप में से कुछ ऐसे हों जो इस बात को ना समझ पा रहे हो, तो पहले मैं थोड़ा सा बोर्ड से साफ कर देता हूं, क्योंकि आप अपनी नजरों से सबको देखते हो, सबको देखने की जरूरत नहीं है, उसी को देखना है जो जरूरी हो, है ना। क्या भीड़ में आप किसी को, मतलब भीड़ में क्या किसी एक पर नजर जाती है? नहीं, भीड़ में सबको देखते हैं, इसलिए भीड़ का कोई काम समझ में नहीं आता है, ठीक है। समझ रहे मेरी बात को? जितनी जरूरत हो उसी पर ध्यान दें। ये देखिए, इसका मैंने वर्गमूल अभाज्य गुणनखंड किया, ये आया, इसका अभाज्य गुणनखंड किया, ये आया। मैं जानता हूं कि करणी के अंदर, करणी के अंदर अगर कोई जोड़ों में है तो एक निकल जाता है बाहर, अगर तीन तीन बार है तो ये दो तो बाहर आ जाएंगे, एक फंस जाएगा, है ना। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई जितनी घात पर है वो आधा बाहर रहता है, तो आठ घात पर है तो बाहर आ गया, ये एक घात था, एक घात का आधा तो हम नहीं कर पा रहे, इसका मतलब बाहर नहीं निकल पाएंगे, इसलिए करनी में रख दिया। अब यहां पर तीन घात है, तीन का आधा तो नहीं कर पाएंगे, डेढ़ हो रहा है, तो तीन में दो घात का आधा हो रहा है, एक एक बाहर निकल गया, एक अंदर फंस गया, दो का आधा एक, एक बाहर निकल गया। इसे ही सरल किया तो ये, अब रूट थ्री का रूट थ्री में गुणा करेंगे तो तीन आ जाएगा, दो का चार बार गुणा करेंगे सोलह गुणे तीन गुणे तीन गुणे ग्यारह, नीचे क्या है बारह, तीन चौके बारह, चार चौके सोलह, इसी का गुणा कर दिया मैंने, कितना आ गया एक सौ बत्तीस। तो आंसर कितना है one thirty two, one thirty two. चलिए पूजा पटेल भी हमारे साथ जुड़ गई हैं, ब्रिजेश कुमारी भी जुड़ गई हैं, ब्रिजेश कुमार तिवारी, ठीक है। चलिए संख्या को बढ़ाइए, शेयर करना मत भूलिए, शेयर करते रहिए। पांच से दस होते हैं, दस से पंद्रह होते हैं, पंद्रह से बीस होते हैं। आइए ये सवाल देखिए, मैं उन तरह के सवाल लाया हूं जो कल मैंने कराया था, उसके भी सवाल हम उठाकर लाए हैं। क्यों? क्योंकि कल करके शायद आप भूल गए हो, कल किया अभी आप करेंगे तो कल वाला सवाल अगर आप भूल भी गए हो तो आप आज ही क्लास में उसे याद कर सकते हैं, ठीक है। तो इस सवाल का उत्तर बताइए क्या होगा। आइए, if a six digit number क्या है, four three X eight two Y, four three X eight two Y is divisible by seventy two. अब कल हमने 72 पढ़ लिया था और 72 को हम किसमें तोड़ते हैं, आठ गुणे नौ। इसका मतलब ऐसी संख्या जो आठ से भी विभाजित हो और नौ से विभाजित हो, वो किससे विभाजित होगी, आठ नौ या बहत्तर। तो मुझे इसकी वैल्यू बताना है। तो सबसे पहले हम किससे ट्राई करते हैं, सबसे पहले हम ट्राई करते हैं आठ के विभाजन नियम से। आठ का विभाजन नियम कहता है संख्या के अंतिम तीन अंक देखने होंगे, तो इसको हम आठ से विभाजित करते हैं। तो आठ से विभाजित किया, आठ नौ बहत्तर, आठ दहम्मा अस्सी, आठ दहम्मा अस्सी, दो आया, y यहां से कैरी आया, y की जगह पे मैं क्या लिख दूं, चार। जब y की जगह पे चार होगा तभी आठ त्रिक चौबीस ये कटेगा। चार के अलावा कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो वहां पर रख दें और वो आठ से कट जाए। आप अगर बहुत गणित में कमजोर हैं तो आप जीरो रख सकते हैं, एक रख सकते हैं, दो रख सकते हैं, तीन रख सकते हैं, चार, तब आप पाएंगे चार रखने पर ही आठ से संख्या कटेगी। इसका मतलब y का मान कितना आ गया, चार। Y का मान कितना आ गया, चार। Y का मान कितना आ गया, चार। अब आठ से तो कट गई संख्या, आठ से कब कट गई, जब y का मान क्या हो, चार। अब मुझे नौ से भी ट्राई करना है। नौ से ट्राई करने का क्या मतलब होता है, अंकों का योग। नौ का मतलब क्या है, अंकों का योग। तो मैंने संख्या के सभी अंकों को जोड़ दिया, मैंने संख्या के सभी अंकों को जोड़ दिया। और मैंने कल आपको बताया था कि अगर संख्या बहुत बड़ी है तो आप संख्या के अंकों का योग नौ जहां होता है वहीं पर हटा सकते हैं। जैसे चार प्लस तीन सात प्लस दो नौ, हट गया, बचा कितना, आठ चार बारह, बारह प्लस एक्स। अब x की जगह पे मैं क्या लिख दूं कि ये योगफल नौ से कट जाए, तो जीरो रखिए, एक रखिए, दो रखिए, तीन रखिए, चार रखिए, पांच रखिए। जैसे ही आप x की जगह छह रखेंगे ये बारह छह अट्ठारह हो जाएगा और अट्ठारह नौ से विभाजित हो जाएगा। इसका मतलब नौ से इस संख्या को विभाजित करने के लिए x का मान छह होना चाहिए और आठ से कटने के लिए y की जगह पे चार होना चाहिए। अब ये संख्या आठ और नौ दोनों से विभाजित है, इसका मतलब आठ नौ या बहत्तर से भी विभाजित होगी। तो x की जगह हम लिख देते हैं छह और y की जगह लिख देते हैं चार, तो छह दूनी बारह, बारह में चार गया, आंसर कितना आएगा, आठ। तो मेरा सही उत्तर क्या है, ए, ए आठ। ठीक, रवि चौहान का उत्तर आ गया है, एक्स वाई की वैल्यूज छह और चार होगी, बिल्कुल सही। ब्रिजेश कुमार कह रहे हैं आठ, ब्रिजेश का भी सही उत्तर आ गया है। वाई के सूर्यवंशी थ्री का एट, बिल्कुल सही। सभी लोग बिल्कुल, भारद्वाज भी बीच में आ गए हैं आठ का जवाब लेकर, बिल्कुल सही जवाब है भारद्वाज जी। चलिए, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, शेयर करते रहिए, session को बढ़ाते रहिए अपनी संख्या, ठीक है। आइए, अब ये है बहुत शानदार सवाल। If A is equal to 360 और B is equal to 900, then LCM of A and B divide HCF of A and B is equal to। इसका मतलब किसी छोटे से बालक को अगर इस सवाल को समझाना हो तो मैं उसे ये बताऊंगा कि A का मान दिया हुआ है, B का मान दिया हुआ है, मतलब जिस A और B की चर्चा की जा रही है उसके मान दिए गए हैं। आपको A और B का ही एलसीएम निकालना है और A और B का ही एचसीएफ निकालना है। इसका मतलब दो संख्या दी गई है, दोनों ही संख्याओं का एलसीएम एचसीएफ आपको निकालना है और बीच में डिवाइड दिया गया है, डिवाइड करके मुझे उत्तर बताना है। तो जल्दी से मैं आपके कमेंट देख रहा हूं, देख रहा हूं कौन एलसीएम एचसीएफ निकालना है, कौन एलसीएम एचसीएफ निकाल सकता है, बताइए। मैं देख रहा हूं आपकी, आपके कमेंट्स देख रहा हूं, जल्दी मुझे आंसर दीजिए।
क्या हम एलसीएम एचसीएफ भी नहीं निकाल पा रहे हैं? आइए, तो ए का मान दिया हुआ है, बी का मान। देखिए अब एचसीएफ एलसीएम निकालने के भी कई तरीके हो सकते हैं, लेकिन उसमें से और सारे तरीके जरूरी नहीं कि कोई एक तरीका आपने पढ़ लिया तो उसी तरीका से आप एलसीएफ एलसीएम निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं। सारे तरीके आने चाहिए, क्योंकि संख्याओं पर डिपेंड करता है कि अब कौन सा तरीका यहां पर अप्लीकेबल होगा। ठीक है, तो अभी हम आज अभाज्य गुणनखंड अभाज्य गुणनखंड बार बार सुन रहे थे, तो एलसीएम एचसीएफ को निकालने के लिए भी अभाज्य गुणनखंड वाला एक तरीका जरूरी है और इस पर सवाल डायरेक्टली भी आता है, इसलिए हम देखेंगे अभाज्य गुणनखंड वाला तरीका। आओ भैया कहते देखेंगे। तो निकालिए 360 और 900 के अभाज्य गुणनखंड। तो 360 के हमने अभाज्य गुणनखंड किए। अभाज्य गुणनखंड क्या है? केवल अभाज्य संख्याओं से विभाजित कीजिए। दो से काटते हैं कट गया, फिर दो से काटते हैं कट गया, फिर दो से काटते हैं कट गया, अब दो से नहीं कट रहा तीन से काटेंगे, फिर तीन से कट रहा है काट देंगे, अब तीन से नहीं कट रहा है पांच से कट रहा है काट देंगे। 900 के अभाज्य गुणनखंड कर दिए तो दो को से काटा आ गया, फिर दो से काटा कट गया, अब दो से नहीं कट रहा है तीन से काट रहे हैं ये। तो 360 के मैंने अभाज्य गुणनखंड किए तो मुझे दो कितनी बार मिला? तीन बार। दो कितनी बार मिला? तीन बार। तीन मिला दो बार, पांच मिला एक बार। और 900 के अभाज्य गुणनखंड किए तो दो मुझे मिला दो बार, तीन मिला दो बार और पांच भी मिला दो बार। तीन मिला है दो बार, यहां पर थोड़ा सा ये। तो इस बात को समझिए आप कि जब आप किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं, मतलब किसी संख्या को अभाज्य गुणनखंड में आप बना लें या संख्या अभाज्य गुणनखंड में बनी बनाई दी जाती है, तो जब भी आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम में बड़ी घात को लिया जाता है। जैसे यहां पर दो की घात दो है, यहां दो की घात तीन है, तो बड़ी घात कौन सी है? दो की घात तीन। यहां पर तीन घात दो है, यहां भी तीन घात दो है, तो आप क्या लेंगे? तीन घात दो। यहां पर पांच घात एक है, यहां पांच घात दो है, तो बड़ी घात क्या है? पांच घात दो। तो ये क्या जाएगा? एलसीएम। ये क्या जाएगा? एलसीएम। ठीक, एचसीएफ में क्या है? तो एचसीएफ में उल्टा होता है, एचसीएफ में छोटी घात ली जाती है। एचसीएफ में छोटी घात, जैसे दो की घात तीन है, दो की घात दो है, तो छोटी घात कौन सी? दो की घात दो। ठीक, यहां पे तीन घात दो है, यहां तीन घात दो है, तो छोटी घात क्या है? तीन घात दो। यहां पांच घात एक है, पांच घात दो है, छोटी घात क्या है? एक। ठीक, तो ये एलसीएम आ गया, ये एचसीएफ आ गया। बीच में क्या था? डिवाइड। तो हम भी बीच में क्या कर देते हैं? डिवाइड। हम भी बीच में क्या कर देते हैं? डिवाइड। तो ये बीच में डिवाइड कर दिया।
तो दो दो, इस दो दो को काट देगा तो दो कितना बचेगा, एक। ये पूरा का पूरा कट जाएगा और यहाँ एक पांच, यहाँ दो पांच है तो एक पांच बच जाएगा, तो ये आ जाएगा पांच दूनी दस। और यही मेरा इस सवाल के लिए सही उत्तर है, यही मेरा इस सवाल के लिए सही उत्तर है। तो भारद्वाज जी का जवाब दिख रहा है दो की घात तीन, दो की घात तीन। अभी तीन बार बिल्कुल क्लास अटेंड किए सभी लोग, thank you. Ravi Chauhan ने तो पूरा एलसीएम ही निकाल दिया, अठारह सौ एचसीएफ एक सौ अस्सी। ठीक है, मैं ये कहना चाहूंगा जब भी एलसीएम एचसीएफ निकालना हो किन्हीं दो संख्याओं, तीन संख्याओं, चार संख्याओं का, हमारे पास तीन चार तरीके हैं अलग अलग, लेकिन ऐसा कोई एक तरीका नहीं है जिससे हम सारे संख्याओं पर लगा सकें। ऐसा नहीं कि होगा नहीं, लेकिन कितना टाइम लगेगा ये हम नहीं कह सकते हैं। तो जो भी तीन चार तरीके हैं जिसमें एक अभाज्य गुणनखंड वाला ये तरीका भी है, तो इसे भी हम अप्लाई कर सकते हैं। इस पर एक सवाल बीस session में आएगा, उसे हम देखेंगे कि हमने क्यों पढ़ा। तो मैंने आपको क्या समझाया यहाँ पर कि जब हम अभाज्य गुणनखंड के आधार पर एलसीएम एचसीएफ निकालते हैं तो एलसीएम में बड़ी घात लेते हैं। लिख लीजिएगा जहां आप नोट्स बना रहे हैं, जब भी अभाज्य गुणनखंड पर आधारित हम एलसीएम एचसीएफ निकालते हैं तो एलसीएम में बड़ी घात ली जाती है और एचसीएफ में दी गई संख्याओं में जो भी छोटी घात में है उसे लिया जाता है। ठीक है, तो इस बात को याद रखिएगा, एलसीएम बड़ी घात, एचसीएफ छोटी घात। आइए, ये एक जानदार सवाल है, बताइए इसका सवाल उत्तर। किसी वस्तु को इसके अंकित मूल्य पर 15% की छूट देकर बेचने पर एक दुकानदार को फिर भी 19% का लाभ होता है। वस्तु का अंकित मूल्य इसके क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक है, बताइए। शिवम बघेल आ गए, good morning. Question number आठ, क्वेश्चन नंबर आठ। अब देखिए, एक तरीका तो वही है कि मैंने आपको कहा था कि जब भी लाभ हानि की बात की जाए या जब भी डिस्काउंट की बात की जाए, आप इन तीन शब्दों को लिख लीजिए और जैसा सवाल में कह रहा है उसके आधार पर इनका अनुपात निकाल लीजिए। एक तरीका तो ये, लेकिन ये सवाल इनसे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर 15% छूट दी गई है और 19% लाभ दी गई है। जब भी सवाल में डिस्काउंट और प्रॉफिट लॉस परसेंटेज की बात की जाए और सवाल केवल अंकित मूल्य और क्रय मूल्य पर आधारित हो, तो इसे एक और आसान तरीके से हम कर सकते हैं। जैसे आप मुझे बताइए कि सीपी सीपी से एसपी पहुँचने के लिए हम क्या कहते हैं भाई, अगर सीपी में प्रॉफिट परसेंटेज प्रॉफिट ऐड कर दूँ तो क्रय मूल्य पर वस्तु को खरीदा, लाभ जोड़कर बेच दिया, तो इसका मतलब CP into hundred plus P बटे में हंड्रेड, यही सूत्र होता है मेरा। आप कहेंगे हाँ, ये क्या है, ये सेलिंग प्राइस का मतलब है। एमपी से अगर मैं डिस्काउंट दे दूँ, अंकित मूल्य पर डिस्काउंट दे दूँ तो मैं बेच दूँगा, मतलब सेलिंग प्राइस पे पहुँच जाऊँगा। एमपी इंटू हंड्रेड माइनस डिस्काउंट बटे में हंड्रेड, ये क्या होता है सूत्र सेलिंग प्राइस का। ये भी सेलिंग प्राइस है, ये भी सेलिंग प्राइस है, तो हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा और सीपी बटे में एमपी आ जाएगा हंड्रेड माइनस डी बटे में हंड्रेड प्लस पी, ये परसेंटेज में। तो ये आपको लग रहा होगा मैं क्या बता रहा हूं, आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन ये एक रिलेशन हो जाता है। मैं केवल रिलेशन लिख रहा हूं कि आप इस रिलेशन को अगर आप नहीं जानते थे तो आज रट लीजिए कि किसी वस्तु के क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का अनुपात होता है हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंटेज बटे में हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंटेज। इसे आप अगर रटे हुए हैं तो ये सवाल आता है हमेशा, फिक्स सवाल है, इसे आप रट लीजिए। और मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जब भी इस सवाल में अंकित मूल्य और क्रय मूल्य की ही चर्चा हो और लाभ हानि प्रतिशत या डिस्काउंट परसेंटेज दिया हो तो वहां पर यह रिलेशन लग जाता है, ठीक है। ये तो यहां पर हम क्या करेंगे, सीपी और एमपी का रेशियो निकालेंगे। कैसे, सीपी क्या है, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंटेज, तो डिस्काउंट परसेंटेज कितना है पंद्रह, तो यहां पर सौ माइनस पंद्रह अनुपात एमपी क्या है, hundred plus profit percentage, profit कितना है उन्नीस प्रतिशत का लाभ प्लस उन्नीस, तो सौ में पंद्रह का पचासी और सौ में उन्नीस जोड़ेंगे एक सौ उन्नीस, थोड़ा छोटा कर देते हैं काट पीट के, सत्रह पचे पचासी, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस। इसका मतलब इस सवाल में क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का अनुपात कितना है, पांच अनुपाते सात। तो आपसे पूछ रहा है वस्तु का अंकित मूल्य इसके क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक है, तो आप मुझे बताइए अंकित मूल्य सात है, क्रय मूल्य पांच है, कितना अधिक है, दो अधिक है। कह रहा है परसेंटेज बताओ, तो परसेंटेज वृद्धि की जब भी बात की जाएगी तो दोनों संख्याओं के बीच अंतर दो ज्यादा है, किस पर, पांच पर, नीचे हमेशा छोटी संख्या गुणे में दो, तो ये काट दिया, पांच गुणे बीस सौ, बीस दूनी चालीस, तो इस सवाल का सही उत्तर आ गया चालीस प्रतिशत। इस सवाल का सही उत्तर क्या है, डी, डी फोर्टी परसेंटेज। बहुत बढ़िया शिवम, सही जवाब आया। सुमित का भी, भरद्वाज का, ब्रजेश, शिवम, सुमित, ब्रजेश, रवि, वाई के, सभी का सही जवाब आ रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए तो ये रिजल्ट याद कर लीजिएगा। ये रिजल्ट क्या है, जब भी सवाल में क्रय मूल्य और अंकित मूल्य की बात की जाए तो अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का ये अनुपात बताता है, इसे याद रखिएगा, डायरेक्टली सवाल आते हैं इस पर। आइए आगे चलते हैं। चलिए कुछ ज्योमेट्री के सवाल आ गए हैं, बेहद इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
बताइए क्या होगा सही जवाब? त्रिभुज ए बी सी में मैंने कहा कि ज्योमेट्री में डायग्राम काम का हो या ना हो आप बनाएं जरूर। तो यह है त्रिभुज ए बी सी। त्रिभुज ए बी सी में कोण बी और कोण सी के समद्विभाजक एक बिंदु पी पर मिलते हैं। तो ये कोण बी का समद्विभाजक, ये कोण सी का समद्विभाजक एक बिंदु पी पर मिलते हैं। ये कोण समद्विभाजक थे, मतलब कोण को दो बराबर भागों में बांट रहे होंगे ये, और बिंदु पी पर मिल रहे हैं। कोण बीपीसी 102 डिग्री है, बीपीसी मतलब यही वाला कितना है, 102 डिग्री। तो कोण ए की माप क्या होगी? आप इसे कई तरीके से कर सकते हैं, यहां पर कुछ नया आपको सिखाऊंगा जरूर, ध्यान दीजिएगा। मैंने आपको बताया था कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोण जिस बिंदु पर मिलते हैं उसे अंतः केंद्र कहते हैं, है ना। त्रिभुज के तीनों अंतःकोण जिस बिंदु पर मिलते हैं उसे अंतःकोण कहते हैं। यहां पे त्रिभुज के इन दोनों कोण समद्वि, अच्छा त्रिभुज के तीनों कोणों के समद्विभाजक जिस बिंदु पर मिलते हैं, तो इस त्रिभुज के इन दो कोणों के समद्विभाजक इस बिंदु पर मिल रहे हैं। इसका मतलब ये बिंदु कैसा होगा, अंतः केंद्र, इन सेंटर। क्या होगा, अंतः केंद्र, इन सेंटर। क्या होगा, इन सेंटर, इन सेंटर। और आपको मैंने ये शायद बताया था कि अंतः केंद्र में बना हुआ कोण हम निकाल सकते हैं। अंतः कोण, अंतः केंद्र में बना हुआ कोण हम निकाल सकते हैं। कैसे, 90 प्लस हाफ ऑफ सामने वाला कोण, और इसके सामने कौन सा कोण है, ए, ये। तो अंतः केंद्र पर जो बन रहा है 102 है, 90 प्लस हाफ ऑफ ए, ए, यहां 90 ले आएंगे घट जाएगा, तो 102 में 90 जाएगा 12, 12 बराबर हाफ ऑफ एंगल ए, दो का इसमें गुणा हो जाएगा तो हो जाएगा angle A is equal to 12 दूनी 24। तो कोण ए का मान क्या जाएगा, बी। कोण ए का मान क्या जाएगा, बी, 24। सभी का सही उत्तर आ रहा है लगातार। अब देखिए यहां पर मैं एक चीज आपको और समझाना चाहता हूं जो आपके लिए बहुत ही सार्थक सिद्ध होगी। मैंने आपको पिछली एक दो क्लास के पहले जो ज्योमेट्री मेंसुरेशन की स्पेशल क्लास ली थी, वहां मैंने आपको बताया था कि अगर त्रिभुज हो या चतुर्भुज हो तो आप यहां पर अपने मन से कोई भी वैल्यू मान सकते हैं, है ना, कोई वैल्यू मान सकते हैं। किसी को लग रहा होगा इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल कितना होता है, तो आप कहेंगे 180। तो आप एक ऐसी वैल्यू मानिएगा जिससे त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 रहे, वो ना बदले। उसके अलावा आप कोई भी वैल्यू मान सकते हैं, कोई मतलब कोई भी वैल्यू। जैसे अगर ये 102 है, ठीक, तो आप इन दोनों को मान लीजिए, इन दोनों को। अब ये 102 है, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल 180 होता है, 180 में 102 हटा देंगे तो ये क्या है, 78। 78 में मैं इसको 18 मान लेता हूं और इसको मैं 60 मान लेता हूं, ठीक।
तो ये जो छोटा वाला त्रिभुज दिख रहा है, इस त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल कितना है? 180 मान सकते हैं। ये 18 हुआ तो ऊपर वाला भी 18 होगा, समद्विभाजक है। ये 60 तो ऊपर वाला भी 60 हो जाएगा। तो ये वाला कोण कितना हो गया? 60 60 120, और ये 18 18 कितना हो गया? 36। तो ये 120, ये 36 कितना हो गया? एक सौ चौवन। और त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल कितना होता है? 180। अब 180 में एक सौ चौवन तो ये हो गया, तो बचा कितना? अच्छा एक सौ छप्पन ना, तो बचा कितना? 24। तो यही वाला कोण बचा हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा? 24। और हमारा यही आंसर आ रहा था। ठीक, मैंने क्या बताया आपको एक बार फिर सुन लीजिए, और एक बार सुनिए मत, जल्दी से जब तक मैं हल कर रहा हूं तब तक आप भी अपनी कॉपी में अपने पेन से कोई भी मान मान लीजिए, कोई मतलब कोई भी मान, जब कोई यहां पर अपवाद नहीं है, कोई भी मान लीजिए, कोई भी। मैंने आपको कहा कि ये एक त्रिभुज है, त्रिभुज के इन दोनों कोणों के समद्विभाजक इस बिंदु पर मिल रहे हैं और इसका मान है 102। तो अन्य दो बचे हैं, अन्य दो आप अपने से कुछ भी ले सकते हैं। चलिए इसको मैंने ले लिया 50, तो ये क्या हो गया 102 और 50 एक सौ बावन, बचा कितना 28। अब ये 50 है तो ये कोण समद्विभाजक था, ये भी 50 होगा, ये 28 था तो ये भी होगा 28। अब 28 28 56 ये वाला कोण हो गया पूरा वाला, है ना, और ये 50 50 100 हो गया। तो आप देख रहे हैं 100 और 56 156, तो अन्य तीसरा कोण कितना होगा 24। तब भी हमारा उत्तर 24 ही आ रहा है, बदल नहीं रहा है। तो ये उन लोगों के लिए है जिनकी गणित कमजोर है। इस तरह के सवाल अगर आए तो आप अपनी तरफ से कोई भी एक मान मान सकते हैं, समझ रहे हैं। चलिए चलिए भारद्वाज जी, सोचा जाएगा इसके बारे में। आइए, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, क्लास में ऑफलाइन में बहुत से बालक इसके बारे में पूछते रहते हैं। क्या है ये सवाल? एक तार वृत्त की आकृति के रूप में है। अगर एक तार है, जैसे यहां पर तो कोई तार नहीं है, अगर एक तार है तो एक छोटा सा बालक क्या करता रहता है, ऐसे मोड़ के गोला गोला बना देगा, ऐसे मोड़ेगा, फिर ऐसे मोड़ेगा, ऐसे मोड़ेगा, वर्ग बना देगा, ऐसे मोड़ेगा, कम मोड़ेगा, फिर ऐसे मोड़ेगा, आयत बना देगा। मतलब एक तार अगर लचीला है तो उसे मोड़ मोड़ कर अलग अलग आकृति में ढाला जा सकता है। तो यहां पर कह रहा है कि एक तार वृत्त की आकृति में है, मतलब एक बालक पहले उस तार को किस रूप में बना दिया है, वृत्त के रूप में, जिसका क्षेत्रफल एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर है। इसका क्षेत्रफल कितना है, एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर। इस तार को एक वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है। अब इस तार को खोलकर उस बालक ने इसे आकृति दे दी किसकी, वर्ग की, और कह रहा है वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा। तो याद रखिएगा कि जब भी मोड़ा जाता है, जब भी लिख लीजिएगा अपनी नोट्स में नोट बनाकर कि जब भी मोड़ा जाता है तो हमेशा दोनों ही आकृतियों का परिमाप बराबर होगा। जब भी मोड़ा जाता है तब दोनों ही आकृतियों का परिमाप बराबर होगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब भी मैं समझा देता हूं। आप मुझे बताइए परिमाप क्या होता है? सभी भुजाओं का योग।
इसका मतलब वो आकृति जितनी परिसीमाओं से बनी हुई है या उस आकृति की जितनी भी बाउंड्री है वही क्या है, उसका परिमाप। तो मान लीजिए तार इतना बड़ा है, अब इसी तार से मैं कुछ भी बना रहा हूं, वर्ग, इसी से मैं आयत बना रहा हूं, इसी से मैं वृत्त बना रहा हूं, मतलब तार का तो उतना ही इस्तेमाल हो रहा है, और तार की मतलब उस आकृति की पूरी भुजाओं का जो योग है वही तार के बराबर है। तो इसका मतलब परिमाप की बात की जा रही है। तो यहां पर अगर वृत्त का क्षेत्रफल दिया गया है तो हम भी जानते हैं वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, और ये कितना दिया गया है एक सौ चौवन। तो पाई का मान हम रखेंगे बाईस बटे सात गुणे में आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन। काट देंगे ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह चौके चौवालीस, दो सत्ते चौदह, तो आर स्क्वायर बराबर सात गुणे सात, तो आर बराबर, अब यहां पर वर्गमूल आएगा और हम जानते हैं कि वर्गमूल के अंदर अगर कोई जोड़ों में है तो वो बाहर आ जाता है, तो आर का मान कितना हो गया सात। तो आर का मान सात हो गया, तो मैं सरकमफ्रेंस निकाल लूंगा टू पाई आर, दो गुणे बाईस बटे सात गुणे सात, सात से सात कट जाएगा, कितना आ जाएगा चौवालीस। और वृत्त की जो परिधि होती है, वृत्त की जो परिधि होती है उसी को हम परिमाप कहते हैं। जो आयत और वर्ग के लिए परिमाप है उसी को वृत्त के लिए हम परिधि कहते हैं। तो इसकी परिधि चौवालीस है, इसका मतलब इस तार की जो लंबाई है ये एक चक्कर पूरा, ये कितनी है चौवालीस। तो जब इस तार को खोल के ऐसे लटका दूंगा तो चौवालीस की लेंथ का होगा, और इसी से मोड़ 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 के मैं चौवालीस बना दूंगा तो इसका परिमाप आ गया चौवालीस। परिमाप चौवालीस है तो भुजा कितनी होगी ग्यारह, इसका मतलब ये ग्यारह, ये ग्यारह, ये ग्यारह, ये ग्यारह, तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का वर्ग, ग्यारह का वर्ग मतलब एक सौ इक्कीस। तो इसका सही उत्तर क्या होगा एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस। ठीक है, तो याद रखिएगा जब भी पिघलाया जाएगा आयतन बराबर होगा, जब भी मोड़ा जाएगा परिमाप बराबर होगा, जब भी मोड़ा जाएगा परिमाप बराबर। आइए फिर से एक ज्योमेट्री का सवाल देखने को मिल रहा है, क्वेश्चन नंबर आठ। त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ में यदि ए बी बराबर डी ई, ए सी बराबर ई एफ, बी सी बराबर डी एफ हो तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है। और विकल्पों में आप देख रहे हैं ये वाला एक चिन्ह दिया गया है, इसे हम सर्वांग समता का चिन्ह कहते हैं, कॉन्ग्रुएंसी का सिंबल है ये। तो अगर आपको कॉन्ग्रुएंसी के बारे में पता है तो आप इस सवाल को कर सकते हैं। कॉन्ग्रुएंसी क्या होती है? दो त्रिभुज अगर सर्वांगसम है, दो त्रिभुज, अगर ये त्रिभुज बना दूं और ये बना दूं और मैं कह दूं कि ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, तो इसका मतलब इसके सभी अंग बराबर हो जाएंगे। सभी अंग बराबर का मतलब है दोनों हैं तो दो, लेकिन लगेंगे एक जैसे ही। इसका मतलब एक को एक के ऊपर रख दूंगा तो एक दूसरे को पूरी तरह से ढक लेगा। ठीक, तो सर्वांग समता का मतलब है पूरे के पूरे अंग बराबर, सभी भुजाएं बराबर हो जाएंगी, सभी कोण बराबर हो जाएंगे, दोनों ही त्रिभुज में जो कुछ भी होगा वो सब बराबर हो जाएगा। तो अगर दो त्रिभुज, हम हमेशा एग्जाम में त्रिभुज ऐसे ही बनाएंगे चाहे कोई भी आ जाए, तो हमारे बनाए हुए ढांचा से हम कभी नहीं बता पाएंगे कि ये त्रिभुज सर्वांगसम है या नहीं। हम एस्कलीन को भी वैसे ही बनाएंगे, इक्विलेटरल को भी वैसे बनाएंगे, आइसोसेलेस को भी वैसे ही बनाएंगे। तो इसके लिए कुछ शर्तें हैं जिस शर्तों का पालन करके हम ये बता सकते हैं कि ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे या नहीं। हमारे बताने पर बच्चा प्रैक्टिकल करेगा और जब वो प्रैक्टिकली उसको बनाएगा तो वो देखेगा कि वो सर्वांगसम है, एक के ऊपर एक ओवरलैप हो जाएंगे। ठीक, तो आइए इस तो सर्वांगसमता की क्षम, सर्वांगसमता की शर्तें क्या हैं वो आप देख लीजिए। दो त्रिभुज, दो त्रिभुज जो इंपॉर्टेंट है वो देख लीजिए। एक तो एस एस एस, एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दूसरे त्रिभुज की तीनों भुजाओं के साथ अगर बराबर है तो हम सिद्ध करते हैं कि दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। एक शर्त है एस ए एस, ठीक, एस ए एस। अगर देखिए बीच में ए आ रहा है, इसका मतलब एक त्रिभुज की दो भुजाएं और उनके मध्य का कोण अगर दूसरे त्रिभुज की दो संगत भुजाओं उनके मध्य कोण के बराबर है तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो सकते हैं। तीसरा क्या है? तीसरा है ए ए एस, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं ए एस ए। यहां पर मध्य में होना जरूरी नहीं है, लेकिन यहां पर मध्य होना जरूरी है। इसको ऐसे नहीं लिखा जा सकता है एस एस ए, इस बात को याद रखिए गलत होगा। ठीक, तो ये तीन शर्तें हैं। चौथी एक और है आर एच एस, ठीक है, आर एच एस, ये राइट एंगल में लगती है, राइट एंगल हाइपोटेनियस और एक साइड बराबर हो। तो कभी कभी पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी शर्त त्रिभुज की सर्वांगसमता सिद्ध कर सकती है, तो याद रखिएगा त्रिभुज की तीनों भुजाओं, भुजा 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 नियम, भुजा कोण भुजा नियम, कोण कोण भुजा नियम, इसे इस तरह से पढ़ सकते हैं, इसे ऐसे नहीं पढ़ सकते हैं। R H S right angle, कर्ण हाइपोटेनियस और एक कोई भी अन्य भुजा। ठीक, तो ये हमने यहां से जान लिया। तो त्रिभुज की सर्वांगसमता की ये चार शर्तें हैं, याद रखिएगा। आइए इस सवाल को देखते हैं। ये सवाल कह रहा है कि दो त्रिभुज है। मैंने आपसे हमेशा कहा है कि त्रिभुज बना लीजिए, त्रिभुज बना लीजिए और नाम दे दीजिए ए बी सी, एक त्रिभुज है डी ई एफ। कह रहा है ए बी बराबर डी ई, ए बी बराबर डी ई, इतने कलर है मेरे पास, इस्तेमाल करते हैं। ए बी बराबर डी ई, ए बी बराबर डी ई, एसी बराबर ईएफ, एसी बराबर ईएफ, एसी बराबर ईएफ, एसी बराबर ईएफ, बीसी बराबर बीसी बराबर बीसी बराबर डीएफ, बीसी बराबर डीएफ। ये तो मैंने देखा कि त्रिभुज की तीनों भुजाएं उस त्रिभुज की तीनों भुजाओं के साथ बराबर है। इसका मतलब साफ साफ ये है ये दोनों त्रिभुज क्या होंगे, सर्वांगसम। अब त्रिभुज एबीसी है, यहां पर डीएफ को ऐसे लिखा गया है, डीएफ को ऐसे लिखा गया है, डीएफ को ऐसे लिखा गया है, डीएफ को ऐसे लिखा गया है। मेरा कहने का मतलब है अगर त्रिभुज एबीसी है तो इसे आप चाहे एसीबी पढ़ो, बीएसी पढ़ो, सीबीए पढ़ो, ये एक ही त्रिभुज के नाम है। तो अब आपको बताना है किस तरह से लिखा जाएगा, क्योंकि लिखे जाने पर ही सवाल आता है। तो मैं आपको विद इन अ सेकेंड एक ऐसा तरीका बताता हूं जैसे आप सर्वांगसमता के आधार पर दो त्रिभुज के नामकरण कर सकते हैं। कैसे? एक त्रिभुज तो पूरा लिख लीजिए, एक त्रिभुज तो पूरा लिख लीजिए, एक त्रिभुज आप पूरा लिख लीजिए। एक त्रिभुज क्या लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी, ये सर्वांगसम है किसके साथ? तो देखिए ये क्या होती है, ए बी यहां पर भुजा है, ए बी भुजा है, बी सी भुजा है और ए सी भुजा है। इस तरह से भुजा को पढ़ते हैं। और ए बी सी का मतलब है कि त्रिभुज के तीन कोण हैं ए बी सी, त्रिभुज के तीनों कोण हैं ए बी सी। देखिए तो जो बराबर भुजाएं हैं उन बराबर भुजाओं के संगत कोण भी बराबर होंगे, ऐसा हमने पढ़ा था। तो यहां बताइए ए बी के सामने कौन सा कोण है, सी। ए पे देखते हैं तो बीसी के सामने कौन सा कोण है, ए। बीसी के सामने कौन सा कोण है, ए। तो बीसी के सामने कौन सा कोण है, ए। और बीसी संग की संगत भुजा कौन सी है, डीएफ। तो डीएफ के सामने कौन सा कोण है, ई। तो इसका मतलब है कि कोण ए कोण ई के बराबर होगा। तो यहां पहले नंबर पे ए लिखा हुआ है, तो यहां पर पहले नंबर पे क्या आएगा, ई। ठीक, अब कोण बी की बात करते हैं। कोण बी के सामने कौन सी भुजा है, एसी। और एसी की संगत भुजा क्या है, ईएफ। और ईएफ के सामने कौन सा कोण है, डी। तो बी का कोण बराबर होगा डी के साथ। और अन्य सी, अन्य तीसरा बच गया है एफ। और आप देख सकते हैं कोण सी के सामने संगत भुजा क्या है, ए बी। और ए बी किसके साथ बराबर है, डी के साथ बराबर है। और डी के सामने कौन सा है, कोण एफ। तो इस तरह से अगर ये लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब भी समझ लीजिए। इसका मतलब है कि ए बी की संगत भुजा क्या है, ईडी। ए बी की संगत भुजा क्या है, ईडी। देख सकते हैं आप, ए बी की संगत भुजा है ईडी। ईडी कहो या डीई कहो एक ही बात है। बीसी की संगत भुजा क्या है, डीएफ। बीसी की संगत भुजा क्या है, डीएफ। सही बन रहा है। एसी या सीए, सीए, सीए की संगत भुजा क्या है, E F. C A की संगत भुजा क्या है? ई एफ, है ना। तो अगर कहीं पर इस तरह से लिखा हुआ है तो ये ये बता सकता है कौन से कोण संगत हैं और कौन सी भुजाएं संगत हैं। तो सही उत्तर क्या होगा? E D F, E D F, option number C, option number C. जैसे अगर कहीं पर लिखा हुआ मिल जाए मुझे कि त्रिभुज पी क्यू आर सर्वांगसम है त्रिभुज ई आर आर, तो लिख दिया है मैंने ए बी सी के साथ, तो इसका मतलब इन दोनों त्रिभुज में कोण P बराबर होगा कोण A के, कोण Q बराबर होगा कोण B के, और कोण R बराबर होगा कोण C के, कोण C बराबर कोण R, ये है ना। PQ भुजा बराबर होगी AB भुजा के बराबर, QR भुजा बराबर होगी BC भुजा के बराबर, और PR भुजा बराबर होगी AC भुजा के बराबर, ठीक है। ये मतलब है इनका। क्वेश्चन नंबर नौ, जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर नौ। किसी समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाइयां 24 सेंटीमीटर तथा 70 सेंटीमीटर है। इस समचतुर्भुज इस समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई क्या होगी? The length of the diagonals of a rhombus are 24 centimetre and 70 centimetre. What is the length of the side of the rhombus? बताइए। सूत्र पर आधारित सवाल है, रोम्बस बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बताइए। session को शेयर कर दीजिए और करते रहिए, ठीक है। तो बताइए यहां पर अगर फॉर्मूला आपको याद है तो ये सवाल एक सेकंड का है, फॉर्मूला याद नहीं है तो कोई बात ही नहीं है, फिर एग्जाम में सवाल नहीं हो पाएगा। आइए, तो सबसे पहले जैसा हम हमेशा करते हैं, एक डायग्राम जरूर बनाएंगे, एक डायग्राम जरूर बनाएंगे और इस डायग्राम को नाम देंगे rhombus. A B C D, यहां पर क्या है? रोम्बस।
ये रोम्बस के विकर्ण है, ये रोम्बस के विकर्ण है, एक है D1, एक है D2, और रोम्बस के दोनों विकर्ण एक दूसरे को 90 पर समद्विभाजित करते हैं। यहां जहां काटते हैं यहां क्या बनता है, 90। तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट बन जाता है। लेकिन जब कभी भी आपको विकर्ण दिए गए हों और समचतुर्भुज की भुजा पर सवाल पूछा जा रहा हो तो एक रिजल्ट है जो कई बार आपके टीचिंग एग्जाम में पूछा गया है या पूछा जा सकता है। ठीक है, ये कहता है D one square plus D two square is equal to four A square. समचतुर्भुज के विकर्णों के वर्गों का योग समचतुर्भुज की भुजा के वर्ग का चार गुना होता है। इस बात को याद रखिएगा कि समचतुर्भुज में दोनों विकर्णों के वर्गों का योग D one square plus D two square is equal to four A square. Very very most important, आया ही ये सवाल इस पर बहुत बार। तो एक डी वन का वैल्यू कितना है 24, 24 का स्क्वायर प्लस डी टू की वैल्यू कितनी है 70 सेंटीमीटर, 70 का square is equal to four A square. हल करते हैं, 24 का वर्ग याद है तो अच्छी बात है पांच सौ छिहत्तर, सात का वर्ग उनचास, एक शून्य का वर्ग दो शून्य बराबर फोर ए स्क्वायर। जोड़ेंगे छिहत्तर उनचास पांच चौवन आ जाएगा बराबर फोर ए स्क्वायर। चार से काटेंगे, चार एक कम चार, चार तिहाई बारह, दो चार छंग चौबीस, चार नवैया छत्तीस। तो ए स्क्वायर की वैल्यू आ गई है तेरह सौ उनहत्तर। तो ए बराबर कितना होगा, तो वर्गमूल निकाल देंगे तेरह सौ उनहत्तर का। अब तेरह सौ उनहत्तर का वर्गमूल यहां पर निकालना इंपॉर्टेंट है या नहीं, ये ऑप्शन बता रहे हैं। अब बताइए नौ का वर्गमूल लूंगा तो अंतिम अंक पे क्या आएगा, तीन आएगा या तो सात आएगा। भाई तीन का वर्ग करूंगा तो नौ बनेगा, सात का वर्ग करूंगा तो नौ, मतलब अंतिम अंक में तीन या सात आएंगे। तो अंतिम अंक में तीन या सात आएंगे तो इसका मतलब ये दो विकल्प तो नहीं होंगे। अब या तो उत्तर सैंतीस होगा या तो चालीस होगा, सैंतालीस होगा या तो सैंतीस होगा। तो मैं चालीस का वर्ग वर्ग कर देता हूं। चालीस का वर्ग कितना होता है सोलह सौ। इसका मतलब चालीस का वर्ग सोलह सौ होता है। सोलह सौ से छोटी संख्या है, इसका मतलब चालीस से छोटा वर्ग होगा। तो चालीस से छोटे का मतलब एकमात्र विकल्प है कितना, सैंतीस। तो यहां पर मेरा जो उत्तर बन रहा है वो कितना है, सैंतीस। अभी आप सीख रहे हैं, रियल एग्जाम में नहीं है, तो इस बात को याद रख लीजिएगा कि सैंतीस का वर्ग क्या होता है, तेरह सौ उनहत्तर। तो यहां पर समचतुर्भुज की भुजा आ गई सैंतीस। ठीक है, रवि चौहान का उत्तर भी आ गया है सैंतीस, बहुत बढ़िया। देखिए एक और तरीका है, उसको भी देख लीजिए, उससे आप कुछ और भी सीख लेंगे, इसलिए बताना जरूरी है और आपके एग्जाम में ये सब चीजें बहुत पूछी जाती हैं। वो क्या है, तो ट्रिपलेट नब्बे बीच में आया ना, जहां नब्बे का कोण बनता है वहां पर ट्रिपलेट यूज की जाती है, है ना, तो ट्रिपलेट यूज की जाती है। तो इस बात को यहां पर समझ लीजिए, इस बात को, इस बात को ध्यान दीजिएगा। यहां पर पहले तो एक डायग्राम बनाइए, rhombus A B C D, ये रोम्बस है और ये रोम्बस के डायगोनल, और जहां पर भी दोनों विकर्ण काटते हैं वहां पर 90 बनता है। और कहा जाता है कि समचतुर्भुज के दोनों विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। इसका मतलब जहां पर काटते हैं वहां से बराबर भागों में बढ़ जाते हैं। तो एक विकर्ण की लंबाई 24 है तो इसका आधा क्या होगा, 12। एक विकर्ण की लंबाई है 70 तो आधा कितना होगा, 35। तो आप मुझे बताइए क्या मैं आधा इस तरह से समचतुर्भुज मिटा सकता हूं? तो आप कहेंगे सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो मैं कहूंगा बस दो मिनट शांत बैठे रहो, बताता हूं। ये देखिए अब ये कैसा त्रिभुज बन गया है, तो आप कहेंगे ये तो सर समकोण त्रिभुज बन गया है, ये तो समकोण त्रिभुज बन गया है। क्यों? अगर कोई भी त्रिभुज हो छोटा या बड़ा, उसका एक कोण अगर 90 के बराबर है तो ऐसे त्रिभुज को हम क्या कहते हैं, समकोण त्रिभुज। और समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाओं का नाम है ट्रिपलेट। जैसे आप जानते हैं ना कि समकोण त्रिभुज की अगर दो भुजाएं तीन और चार है तो तीसरी आप बता देते हैं पांच। अगर दो भुजाएं हैं पांच बारह तो तीसरी क्या है, तेरह। अगर मैं कहूं किसी समकोण त्रिभुज की दो भुजाएं चौबीस और पच्चीस है तो तीसरी क्या होगी, सात। अगर मैं कहूं किसी समकोण त्रिभुज की दो भुजाएं पंद्रह सत्रह तो तीसरी क्या होगी, आठ। ये रट के कहीं ना कहीं आप बैठे होंगे। रटने का फल अगर मिलता है तो रटना भी जरूरी है, आवश्यक है और हम रटेंगे। तो यहाँ बारह है पैंतीस है तो क्या तीसरी भुजा आपको पता है? तो आप सर ऐसे तो हमने कुछ रटा ही नहीं जहां बारह और पैंतीस की ट्रिपलेट हो। तो याद रखिएगा ट्रिपलेट बनाने का एक तरीका मैं बताता हूं। जैसे कि अगर आप आठ से ट्रिपलेट बना रहे हैं, आठ से, तो पहले आठ का आप आधा कर दीजिए, आठ का आधा कितना होगा, चार, और जो आधा करके आया उसका वर्ग कर दीजिए कितना, सोलह, और सोलह के एक पहले पंद्रह आता है, सोलह के एक बाद सत्रह आता है, तो ये ट्रिपलेट बन गई है आठ पंद्रह सत्रह। अगर विषम संख्या है तीन तो तीन का आधा तो नहीं होगा, तो तीन का पहले वर्ग कर दीजिए और तीन का वर्ग क्या होगा, नौ, और जब वर्ग करने पर आए उसका आधा कर दीजिए, नौ का आधा साढ़े चार, और साढ़े चार के पहले पूर्णांक आता है चार और उसके बाद आता है पांच, तो ट्रिपलेट तैयार हो गई तीन चार पांच। अब यहाँ पर बारह के साथ बनानी है तो बारह का पहले आधा हो रहा है, आधा कर दीजिए छः, और जो आधा होके आया उसका वर्ग कर दीजिए छत्तीस, छत्तीस के एक पहले पैंतीस आएगा और छत्तीस के एक बाद सैंतीस आएगा, तो ट्रिपलेट बन गई है बारह पैंतीस सैंतीस। तो यहाँ बारह है, यहाँ पैंतीस है, तो तीसरी भुजा क्या होगी, सैंतीस, और ए बी क्या आती है, सम चतुर्भुज की भुजा, तो मेरा सही उत्तर क्या होगा, थर्टी सेवन। तो मैंने एक ट्रिपलेट भी आज याद कर ली जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा जरूरी है। तो जैसे हमने तीन चार पांच आठ पंद्रह सत्रह पांच बारह तेरह याद किया हुआ है, वैसे हम इसको भी याद कर लेंगे बारह पैंतीस और सैंतीस। ठीक, बारह, पैंतीस और सैंतीस। चलिए क्वेश्चन नंबर दस आपके स्क्रीन पे आ गया है, बताइए क्या होगा सही जवाब, बताइए। देखिए थकना नहीं है, सिलेक्शन लेना है, ठीक है, थकना नहीं है, सिलेक्शन लेना है। और सिलेक्शन के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है आ, समर्पण, है ना, जो आप इस वक्त कर रहे हैं। तो एक घंटे क्लास हो या दो घंटे क्लास हो, मुझे पता है कि आप थक गए होंगे। आठ से दस आपने राम सर की क्लास ली, दस से बारह आप अभी ले रहे हैं क्लास मैथ्स की, और फिर बारह के बाद राजीव सर आ रहे हैं साइंस क्लास लेने, ठीक है। तो अगर अनअकैडमी आपको इस platform पे लगातार बैक टू बैक क्लासेस दे रहा है तो ये आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सारी क्लासेस को आप देखें, नोट्स बनाएं और हमें एग्जाम के बाद बताइएगा कि आपको इससे क्या बेनिफिट मिला, ठीक है। बताइए जल्दी, सवाल आपके स्क्रीन पर आ गया है, इसका उत्तर बताइए क्या होगा, जल्दी फटाफट बताइए। निम्न आंकड़ों के माध्य, माध्यक और बहुलक का योग क्या होगा। माध्य का मतलब कल हमने सीखा था ना, औसत। देखिए कल हमने इस तरह का एक सवाल किया था, मैं आज फिर इन सवालों को लेकर आया हूं क्योंकि कल शायद हो सकता है किसी ने देखा ही ना हो या किसी ने देखा हो तो सीरियस लिया ही ना हो, है ना। तो कल आपने थोड़ा सा अगर देखा होगा, आज फिर आपको ये सवाल मिल गया तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है। माध्यक का मतलब मीडियन मतलब मध्यपद, और मध्यपद कब बताते हैं, जब आंकड़ों को आरोही अवरोही क्रम में सजाते हैं। बहुलक का मतलब सबसे अधिक बार जो आता है, जो सबसे अधिक बार आए, सबसे अधिक बार आए, सबसे अधिक बार आए। आइए तो पहले आरोही अवरोही क्रम की जरूरत पड़ेगी तो कर लेते हैं। सबसे छोटा यहां पर क्या है, नौ, सबसे छोटा क्या है, नौ, और नौ काट देते हैं। नौ के बाद ग्यारह दिख रहा है, ग्यारह एक ही बार दिख रहा है, काट देते हैं। ग्यारह के बाद क्या है, चौदह है, तो चौदह लिखकर एक बार में काट देते हैं। काटना जरूरी है, नहीं तो नजरें नहीं पड़ेंगी। चौदह के बाद क्या दिख रहा है, सत्रह, एक ही बार है, काट देते हैं। सत्रह के बाद क्या है, उन्नीस, एक बार है, काट देते हैं। उन्नीस के बाद क्या है, उन्नीस के बाद तेईस दिख रहा है, उन्नीस के बाद तेईस दिख रहा है, तेईस काट देते हैं। तेईस के बाद क्या है, तेईस के बाद है अट्ठाईस, तेईस के बाद है अट्ठाईस, तेईस के बाद है अट्ठाईस, और अट्ठाईस के बाद क्या है, तीस, अट्ठाईस के बाद क्या है, तीस, अट्ठाईस के बाद क्या है, तीस, और तीस के बाद क्या है, पैंतीस, तीस के बाद क्या है, पैंतीस, और तीस के बाद है, नहीं, तीस के बाद तीस दो बार है ना, ये देखिए तीस दो बार है, तीस दो बार आया और तीस के बाद आया है पैंतीस, तीस के बाद आया है पैंतीस और पैंतीस के बाद आया है छत्तीस और छत्तीस के बाद आया है अड़तालीस, छत्तीस के बाद आया अड़तालीस। तो हमने सारा कवर कर लिया है। देखिए नजरें नहीं मिलती हैं एग्जाम में, अगर ये मुझे देखने में दिक्कत कर रहा है तो मैं ये मान के चलता हूं कि आपको करेगा ही करेगा। ठीक, आंकड़े गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और यहां पर देख लीजिए कितने थे, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। इसका मतलब बिल्कुल सही, इसका मतलब पदों की संख्या, आंकड़ों की संख्या कितनी है, बारह। तो यहां पर बहुलक सबसे पहले आएगा। बहुलक का मतलब है मोड, बहुलक का मतलब है मोड, और मोड क्या है, तीस, क्योंकि तीस सर्वाधिक बार आया है दो बार। ठीक, फिर आता है मीडियन, फिर आता है मीडियन, और मीडियन क्या होगा, मध्य पद, और यहां पर पद कितने हैं, बारह। अब देखिए कैसे निकालेंगे आप, जब पदों की संख्या सम हो तो बारह का आधा कर देंगे तो छह आ जाएगा। ठीक है, बारह का आधा करने पर कितना आ जाएगा, छह। इसका मतलब छठवां पद और सातवां पद साथ में लेते हैं हम, और उनका भी औसत निकाल लेते हैं। ये ऐसा क्यों करते हैं, एक छोटे से एग्जांपल से मैं आपको समझा सकता हूं, बड़े ध्यान से देखिएगा। एक्चुअली ये चीजें मिटानी पड़ती हैं क्योंकि आप कहीं पर भी पेन चला हुआ है तो आप देखने देखना शुरू कर देते हैं, है ना। देखिए जैसे मैं कहूं कि दो, बड़े ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं सब। मैं कहूं दो, तीन, चार, पांच और छह, मध्य पद बताओ, तो मध्य पद क्या है, चार दिखता है। मध्य पद का मतलब जितने पद यहां हैं उतने ही पद यहां पर भी हैं। मैं कहूं दो, चार, सात, मध्य पद बताओ, तो आप कहेंगे चार, बीच में। जितने चार के बाएं तरफ है उतने ही चार के दाएं तरफ है। लेकिन अगर मैं कहूं कि दो, तीन, चार और पांच, मध्य पद बताओ, तो क्या यहां पर कोई मध्य पद आप आसानी से बता देंगे? नहीं। मध्य पद कहां आएगा, तीन और चार के बीच में, तभी उसके यहां पर दो पद माने जाएंगे, तो यहां पर भी दो पद दिखे जाएंगे, है ना। तो इसका मतलब जब पदों की संख्या सम होती है, यहां पर पदों की संख्या विषम थी, यहां पदों की संख्या विषम थी, जब पदों की संख्या विषम होती है तो हम आसानी से मध्य पद ढूंढ लेते हैं। लेकिन जब पदों की संख्या सम आती है तो मध्य पद में दो पद को लिया जाता है, और वो कौन कौन से हैं, चार बटे में दो का मतलब दो, दूसरा पद और तीसरा पद, और इनके भी ठीक बीच में आ रहा है। और बीच का मतलब हमेशा औसत से होता है। जैसे मैं कहूं 10 और 20 के बीच में क्या आएगा तो आप कहेंगे 15, और 10 और 20 का औसत ही क्या है 15। मैं कहूं मेरे पास 10 रुपए हैं, 20 रुपए हैं, इसका औसत क्या होगा, तो 10 और 20 का औसत 15 एकदम बीच में आएगा। तो पदों की संख्या अगर सम है तो यहाँ बीच में औसत आता है, इसीलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर पदों की संख्या 12 थी तो 12 का आधा हमने कर दिया, तो कितना आया छठवां, तो ये आता है छठवां पद प्लस सातवां पद बटे में दो। तो छठवां पद क्या है, एक दो तीन चार पांच छह, तेईस है, और तेईस के बाद क्या है अट्ठाईस है बटे में दो, तो आठ तीन ग्यारह हो गया, दो दो चार और एक पांच बटे में दो, तो इसे सरल किया तो कितना आ गया पच्चीस दशमलव पाँच। तो यहाँ पर मीडियन आ गया पच्चीस दशमलव पाँच, और हमें निकालना है मीन। मीन का मतलब क्या है, माध्य। अब माध्य निकालने के लिए सबको जोड़ना पड़ेगा, एक बहुत बड़ी समस्या तो ये भी है। तो इस तरह के सवाल हमारे एग्जाम में आते हैं, आप अभी इस सवाल के लिए तैयार हो जाइए, क्यों कि इस सवाल पे कैलकुलेशन भर भर के है, है ना। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो एग्जाम में कैलकुलेशन ही गलत हो जाएगी आपसे। तो कंसेप्ट की जरूरत तो है, कंसेप्ट के साथ साथ किसकी जरूरत है, कैलकुलेशन की, ठीक है। तो आइए इसको जोड़ते हैं। चौदह कैसे जोड़ेंगे, कॉम्पनसेट मेथड ऑफ एडिशन। कैसा है, एक छोटा सा बालक कैसे जोड़ता है, चौदह और एक पंद्रह, चौदह और एक पंद्रह दस पच्चीस, पच्चीस दस पैंतीस एक कम, चौदह ग्यारह पच्चीस दस पैंतीस एक कम चौंतीस, चौंतीस में तीस जोड़ेंगे, चौंतीस में तीस जोड़ेंगे, चौंतीस में तीस जोड़ेंगे, तीस तीस साठ चार चौसठ, चौसठ में पैंतीस जोड़ रहे हैं तो चौसठ में छत्तीस मान लेते हैं, चौसठ छह सत्तर और सत्तर तीस सौ, एक ज्यादा कर लिए थे तो निन्यानवे, निन्यानवे एक, निन्यानवे एक सौ, सौ में एक जोड़ेंगे एक सौ दस और छह एक सौ सोलह, एक सौ सोलह में उन्नीस जोड़ेंगे तो एक सौ सोलह नौ एक सौ पच्चीस दस पैंतीस, एक सौ पैंतीस में अट्ठाईस जोड़ेंगे, एक सौ पैंतीस में अट्ठाईस जोड़ेंगे तो एक सौ पैंतीस में आप पहले बीस जोड़ लीजिए, एक सौ पचपन और एक सौ पचपन में आठ जोड़ना है, एक सौ पचपन पाँच सात तीन तिरसठ और तिरसठ तीन छाछठ, एक सौ छाछठ में बीस जोड़ लेंगे एक सौ छियासी और एक सौ छियासी में अड़तालीस जोड़ना है तो अड़तालीस ना जोड़ के मैं चौवालीस जोड़ लेता हूँ, एक सौ छियासी चार नब्बे और नब्बे में चालीस जोड़ूँ दो सौ तीस, फिर चार जोड़ लेता हूँ दो सौ चौंतीस और दो सौ चौंतीस में अब मैं छत्तीस जोड़ रहा हूँ, छः चार दस, तीन तीन छः और एक सात दो, दो सत्तर में तीस जोड़ रहा हूँ मतलब तीन सौ, तो आ गया तीन सौ सबका योग। और पद कितने थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और एक बारह, तो बारह दूनी चौबीस, छः बारह पंचे साठ, तो मीन आ गया पच्चीस। तो मुझसे क्या पूछा जा रहा है, मुझसे पूछा जा रहा है इन सबका योग, मुझसे पूछा जा रहा है इन सबका योग।
मुझसे क्या पूछा जा रहा है, इन सबका योग, सबका जोड़ लेता हूं, 25 25 50 30 80, 25 25 50 30 80 और 80 में आधा जोड़ेंगे 80.5, 80.5। देखिए जैसे मैं एक बात बताऊं, जैसे आपको डर लगता है वैसे मुझे भी डर लगता है कि इतनी कैलकुलेशन करने के बाद उत्तर मैच करेगा कि नहीं करेगा। आपके पास तो कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस इन द सेंस कि आप अकेले एक कमरे में हैं जहां पर आपको देखने वाला आपके अलावा कोई नहीं है। लेकिन मैं जब कैलकुलेशन करता रहता हूं तब इस कैमरे के उस पार आप भी बैठकर देख रहे हैं। अब उत्तर मैच कर गया है तो मुझे बड़ी खुशी महसूस हो रही है, otherwise it's it was a big task, है ना। तो रवि चौहान का उत्तर दिख गया है 80.5, है ना, जिससे मुझे काफी अच्छा लग रहा है कि हाँ, इतनी कैलकुलेशन करने के बाद हमारा आंसर भी मैच करना चाहिए। एग्जाम में आप सपोज करिए, केवल एक कल्पना करिए छोटी सी कि मान लीजिए कि इतनी बड़ी कैलकुलेशन आपने की, माध्य भी निकाल लिया, माध्यिका भी निकाल लिया, बहुलक भी निकाल लिया, और कैलकुलेशन इतना करने के बाद 5 मिनट बाद इन चार विकल्पों में आपका ऑप्शन मैच नहीं किया, तब बताइए, सोचकर केवल कल्पना करिए कि क्या होगा फिर। तो क्या इस सवाल को छोड़ा जा सकता है? नहीं, ईगो भी चपक जाता है। ईगो कहता है कि छोड़ कैसे देंगे भाई, सब कुछ तो निकाला है, फिर आप 5 मिनट देने के लिए तैयार हैं। जबकि यह है कि छोड़कर बाद में ही इन सवालों पर आना चाहिए, शुरुआत में नहीं करने चाहिए, है ना। हो सकता है कि कोई गलत उत्तर आ जाए, लेकिन गलत भी अगर मैच कर जाएगा तो उस वक्त पता तो चलेगा नहीं, तो उस वक्त हम टिक मार के आगे निकल जाएंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो इन सब की तैयारी भी आप एग्जाम में साथ साथ करते रहते हैं, है ना। ठीक है, तो ये सब चीज बहुत छोटी छोटी चीज, देखिए एग्जाम केवल नॉलेज से नहीं होगा। अगर मैं पढ़ने में बहुत तेज हूं, बहुत तेज हूं, तो इसकी 100% गारंटी नहीं है कि मेरा सिलेक्शन होगा, लेकिन मैं पढ़ने में तेज हूं और अनुशासित भी हूं, लास्ट ईयर के पेपर भी देखा हूं, रटा हूं, मुझे पता है कि कितना टाइम किसमें देना है, एक रणनीति बनाया है मैंने पूरी, तो इस बात की 100% गारंटी कि सिलेक्शन होगा, इस बार ही होगा, है ना। तो हर छोटी छोटी चीजों की जरूरत पड़ती है। गणित बहुत तेज है, इतना करने के बाद अगर इस सवाल में फंस गया होता तो एग्जाम में कॉन्फिडेंस के कॉन्फिडेंस चूर चूर हो जाता। ठीक, तो इन सब बातों का ध्यान रखना पड़ेगा हमें। आइए, Question number 11 on your screen. The volume of a right circular cylinder is this and its height is this. What is the curved surface area? तो चलिए, ये केवल एक फॉर्मूला बेस्ड सवाल है। फॉर्मूला बार बार मैं आपको दे रहा हूं क्योंकि आपके एग्जाम की डिमांड है फॉर्मूला। ठीक है, बताइए। अच्छा, जिस वीडियो को आप देख रहे हैं उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है Unacademy Acharya के नाम पर। उस टेलीग्राम ज्वाइन को आप ज्वाइन कर लीजिए। जो कुछ भी आप पीपीटी यहां पर पढ़ते हैं ऑनलाइन एग्जाम में, उसकी पीडीएफ आपको भेज दी जाएगी। ठीक है, तो वहां से आपके पास कलेक्शन आ जाएगा एक क्वेश्चंस का, जिसे आप कम टाइम में आखिरी वक्त पर देख सकते हैं। ठीक है, आइए, तो वॉल्यूम दिया हुआ किसका, राइट सर्कुलर सिलेंडर, और हम भी जानते हैं बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, और ये कितना दिया हुआ है 396। पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान निकालेंगे, एच का मान दिया हुआ है चौदह, तीन सौ छियानवे, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिहाई तैंतीस, ग्यारह छह छियासठ, दो से काटेंगे अट्ठारह बार में, यहाँ से सात से काटेंगे दो बार में और दो से काट देंगे इसे नौ बार में। आर स्क्वायर की वैल्यू नौ आ गई तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन। और मुझे बेलन का कर्व सरफेस एरिया चाहिए, तो कर्व सरफेस एरिया क्या होता है टू पाई आर एच, याद होना चाहिए, याद नहीं है तो फिर आप इस सवाल को नहीं कर पाएंगे। आर का मान तीन, एच का मान दिया हुआ था चौदह, तो यहाँ सात से दो बार में कट गया ये। अब देखिए छोटी छोटी बातें, क्या गुणा करना जरूरी है? नहीं, सबके अंतिम अंक अलग अलग हैं, चार केवल यहां पर है, तो देख लीजिए दो दूनी चार, चार तिहाई बारह दूनी चौबीस, मतलब चार वाला ही उत्तर होगा, तो ये दो तो नहीं है। अब गुणा करना मजबूरी हो गई मेरी, तो तीन दूनी छह दूनी बारह, बारह गुणे बाईस, बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस, तो two sixty four is the answer. तो ये छोटी छोटी चीजें, एक ही सवाल को अगर पहली बार कर रहे हैं तो सवाल में समय लगना लगना स्वाभाविक है, लगने दीजिए, लेकिन बार बार उस सवाल को कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं समय कम करना होगा, ठीक है। आइए two sixty four, Y K Suryavanshi, thank you. आइए अब आगे आइए, एक पॉलीगॉन में सवाल कल भी किया था, आज भी कर रहे हैं। The interior angle of a regular polygon exceeds its exterior angle by 108। किसी समबाहुभुज का अंतः कोण उसके बाह्य कोण से 108 डिग्री बड़ा है। कल मैंने आपको ये चीज समझाई थी कि दो लोग हैं ए और बी, ए के पास अगर पंद्रह रुपए है और बी के पास दस रुपए है तो किस तरह की बातें समाज करता है। समाज कहेगा कि ए के पास बी से पांच रुपए ज्यादा है, कोई कहेगा कि बी के पास ए से पांच रुपए कम है। मैं कहूंगा कि ए और बी के पास जो है उनका अंतर कितना है, पांच। तो अगर दो संख्याओं का अंतर पांच है तो एक संख्या दूसरी से पांच ज्यादा होगी या एक संख्या दूसरी से पांच कम होगी। ये एक ही स्टेटमेंट के तीन अलग अलग व्यंजक हैं और जिसकी जरूरत पड़ेगी उसको हम सवाल में कर देंगे। मतलब अंतःकोण बाह्य कोण से बड़ा है, इसका मतलब अंतःकोण और बाह्य कोण का अंतर कितना है, 108। और हम जानते हैं कि अंतःकोण और बाह्य कोण का योगफल कितना होता है, हमेशा 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि जहां अंतःकोण बनता है उसी भुजा को अगर बाहर की तरफ और बढ़ा दें तो बाह्य कोण बन जाता है। अंतःकोण और बाह्य कोण हमेशा एक सीधी रेखा में बनते हैं, इसीलिए इन दोनों का योगफल कितना होता है, 180 डिग्री। ठीक, तो बस सरल कर लीजिए, ई से ई कट जाएगा, I plus I two I, और ये आ जाएगा 180 प्लस आठ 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 दो, तो यहाँ से आई का मान आ गया दो एक कम दो, दो चौके आठ, दो चौके आठ। अंतः कोण का मान आ गया 144, तो बाह्य कोण कितना आएगा, 180 में 144 घटा देंगे 36। नंबर ऑफ साइड्स पूछी गई है और किसी भी पॉलीगॉन की भुजाओं की संख्या बराबर होती है 360 बटे में प्रत्येक बाह्य कोण। इसे सॉल्व कर लेंगे, एन का मान आ गया 10। भुजाओं की संख्या कितनी आ गई, 10। तो ये सूत्र है, याद रखिएगा, किसी भी समबाहुभुज की भुजाओं की संख्या निकाल सकते हैं 360 बटे में प्रत्येक बाह्य कोण, निकाल सकते हैं प्रत्येक बाह्य कोण, निकाल सकते हैं प्रत्येक बाह्य कोण। इस फॉर्मूले को याद रखिएगा, ठीक है। 10 होगा। रवि चौहान को भी धन्यवाद। बाकी आप लोग शेयर करते रहिए, शेयर करते रहिए, चूकी मत शेयर करने से, है ना। कहते हैं ना कि आज वजीर अकेला है, कल उसके साथ उसका राजा होगा, राजा के साथ उसकी सेना होगी, है ना। और तब बनाएंगे एक साम्राज्य, कभी समय बदलेगा, कभी दौर बदलेगा, है ना। आइए क्वेश्चन नंबर 13, the length, breadth and height of a cuboidal box are in the ratio of six ratio four ratio three and its volume is four six zero eight centimetre cube, its lateral surface area. अच्छा, एक बात यह है कि बहुत कुछ बताने के लिए रहते हैं सवालों में, लेकिन आप एक लास्ट मोमेंट पे क्लास को देख रहे हैं, एक रिवीजन मोड पर हम क्लास को देख रहे हैं। 5 दिन बाद मेरा एग्जाम है, अगर ज्यादा मैं पढ़ लूंगा तो हो सकता है कि आपने जो पढ़ा आपको वो लगे कि अरे ये पढ़ना चाहिए था, तो आप डिस्टर्ब हो सकते हैं अपने आप में, है ना। कॉन्फिडेंस का बेंचमार्क थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। इसीलिए हम ज्यादा बातचीत नहीं कर रहे हैं, एकदम टू द पॉइंट बात कर रहे हैं, जिससे आपको मैक्सिमम प्रॉफिट हो, ठीक है। एक बार KVS का एग्जाम पूरा हो जाए, उसके पेपर में क्या आया उसको एनालिसिस कर लें, उसके बाद नया सेशन जब शुरू होगा यूपी टीईटी से, एस टेट से, CTET से, या जो भी टीचिंग एग्जाम में अपकमिंग एग्जाम्स हैं उनको लेकर, तब उसमें बेहतरीन तरीके से एकदम फ्रॉम वेरी जीरो से स्टार्ट करेंगे, जितना अच्छा हम जान सकते हैं, ठीक है। आइए, किसी घनाभाकार बक्से की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दी हुई है छह अनुपाते चार अनुपाते चार। अच्छा, ये अनुपात बार बार मैं लिखता हूं तो मैं आपको क्या बताता हूं कि अनुपात हमें आईना दिखाते हैं कि मान का ये सरल रूप है, है ना। तो यहां से मान लेता हूं ये छह एक्स होगा, ये चार एक्स होगा और ये तीन एक्स होगा। और मैं जानता हूं कि आयतन मतलब वॉल्यूम क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। वॉल्यूम क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। और यही आयतन दिया हुआ है किसके बराबर, 4608। आइए सरल करते हैं। सरल करना भी एग्जाम में बहुत जरूरी है। X into x into x कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब बराबर, काट के देखते हैं, छह से कट रहा है, छह सत्ते बयालीस, चार छह छह छत्तीस, चार छह अट्ठे अड़तालीस, ठीक।
चार तिहाई बारह, बारह से काट देते हैं, बारह छंग बहत्तर, चार बारह चौके अड़तालीस, तो यह आ गया एक्स क्यूब बराबर सिक्सटी फोर। तो एक्स बराबर घन आगे इधर घनमूल बना देगा, चौसठ का घनमूल चार, चौसठ का घनमूल चार। हमसे पूछा पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल, याद रखिएगा इसी पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल को चार दीवारों का क्षेत्रफल कहा जाता है। जिस कमरे में बैठकर आप मुझे देख रहे हैं उस कमरे में चार दीवारें होंगी, सामने, पीछे, दाएं, बाएं और ऊपर नीचे छत और फर्श होगा। तो जब आप कमरे की छत और फर्श को ना देखें तो बचा हुआ जो भी सतह है उनका क्षेत्रफल होता है। चार दीवार, चार दीवारें ही बचेंगी, सामने पीछे दाएं बाएं। इन चार दीवारों का क्षेत्रफल ही पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाता है। कुल सत, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा जब इन चार दीवारों में आप छत और फर्श को भी शामिल कर लें। तो यहाँ पर चार दीवारों का क्षेत्रफल पूछा गया है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई। आप अलग अलग भी निकाल सकते हैं, लेकिन अभी वक्त नहीं है तो सूत्र याद कर लीजिएगा ये। तो दो, लंबाई कितनी थी भाई, लंबाई थी छह एक्स, लंबाई कितनी थी छह एक्स, चौड़ाई कितनी थी, चौड़ाई थी चार एक्स, है ना, और ऊंचाई कितनी थी, ऊंचाई थी तीन एक्स। ये तो छह चार दस एक्स, तो ये हो जाएगा दस एक्स गुणे तीन एक्स, तो ये आ गया दस दूनी बीस, बीस तिहाई साठ एक्स, और एक्स का मान आ गया है हमारे पास चार, तो साठ गुणे साठ गुणे, अच्छा एक्स का मान छह, दस तिहाई तीस, अच्छा अच्छा छह चार दस, दस तिहाई तीस दूनी साठ, कहीं गलत वलत तो नहीं किए ना, साठ एक्स का मान नौ सौ साठ नहीं आ रहा है ये। चलो बताओ, सामने से स्क्रीन पे देख रहे हो, कमेंट में बताओ कहाँ कुछ गलती वलती हो रही हो। लंबाई है छह एक्स, चौड़ाई है ये, तो छह चार दस, दस दूनी बीस, बीस तिहाई साठ, अच्छा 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 ये तो छह चार दस, छह चार दस, दस दूनी बीस, बीस तिहाई साठ एक्स। चलो बताओ जरा, कमेंट देख रहा हूं, बताओ कहीं गलत तो नहीं हो रहा है कैलकुलेशन। संदीप जी का भी स्वागत है इस सेशन में। तो चार दीवारों का क्षेत्रफल है दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई, छह चार दस। हम्म, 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 हम्म। बताइए, मैं आपके कमेंट का इंतजार कर रहा हूं।
आइए तो चलिए, कमेंट नहीं आ रहा है, इसको मैं फिर से कैलकुलेट कर लेता हूं। आइए देखिए वॉल्यूम आ गया कितना, x into x into x मतलब x cube into six into four into three, और ये किसके बराबर दिया हुआ है, four six zero eight, four six zero eight इसके बराबर दिया गया है। तो काटते हैं, आइए छह चार तिहाई बारह से काट देते हैं इस बार, बारह बारह तिहाई छत्तीस, दस बचेगा जीरो, बारह अट्ठे छियानवे, चार बचेगा बारह चौके अड़तालीस, ठीक है। छह से काट देते हैं, छह छंग छत्तीस, दो छह चौके चौबीस, तो एक्स क्यूब बराबर चौसठ आ जाएगा। इसका मतलब एक्स का मान कितना आएगा, चार, एक्स का मान कितना आ जाएगा, चार। मुझसे पूछा है घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, और पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई, ये होता है। दो गुणे लंबाई कितनी है भाई, छह एक्स, लंबाई कितनी है छह एक्स, और चौड़ाई कितनी है चार एक्स, गुणे में ऊंचाई कितनी है तीन एक्स, तो ये हो जाएगा दो गुणे छह चार दस एक्स गुणे में तीन एक्स, तो ये हो जाएगा दस दुनी अच्छा बीस एक्स, अच्छा बीस एक्स और गुणे में तीन एक्स, ये एक्स भूल जा रहा था मैं, तो ये हो जाएगा बीस तिहाई साठ एक्स स्क्वायर, और साठ है एक्स स्क्वायर का मतलब एक्स का मतलब चार, चार का वर्ग सोलह, और सोलह छंग छियानवे, तो उत्तर कितना आ जाएगा नौ सौ साठ। तो option D nine six zero is the right answer. Sir x की वैल्यू एलबीएच के साथ लगा दो सर जी। अच्छा टू एल प्लस बी, यही बताना था, ये नहीं बता पा रहे थे कि यहाँ पर x एक्चुअली मैं जोड़ रहा तो x ले रहा था, x into x x square हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर कितना आ गया नाइन सिक्स जीरो। यहाँ पर याद करने वाली बात यह थी कि घनाभ पे सवाल सबसे ज्यादा आते हैं, और घनाभाकार अगर कमरा है तो कमरे का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल चार दीवारों का क्षेत्रफल कहा जाता है, जो होता है दो गुणे L plus B into H. फॉर्मूले बेस्ड सवाल थे जो आपके एग्जाम में सबसे ज्यादा आते हैं। चलिए ये बहुत ही लाजवाब सवाल है, उम्मीद है कि आप कर लेंगे। बताइए, कह रहा है कि यदि ये संख्या बराबर ये हो, ये संख्या बराबर ये हो, जहां ए बी तथा सी अभाज्य संख्याएं हैं, तो इसका मान क्या है। देखिए मैं ये कह रहा हूं कि 20 को अगर आपने ऐसे लिखा हुआ है, ठीक, अगर आपने 100 को ऐसे लिखा हुआ है, तो ये लिखा हुआ व्यंजक क्या बताता है? तो ये लिखा हुआ व्यंजक ये बताता है कि संख्याओं को गुणनखंड के रूप में लिखा गया है, संख्या को गुणनखंड के रूप में लिखा गया है। और यहाँ पे जो ये गुणनखंड है ये अभाज्य है, इसीलिए कहा जाता है कि संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखा गया है। तो जब कभी ऐसा लिखा जाता है कहीं पर इस तरह से, जब कभी कहीं पर इस तरह से लिखा जाता है तो हम कहते हैं कि संख्या को गुणनखंड के रूप में लिखा गया है, संख्या को गुणनखंड के रूप में लिखा गया है। अगर कोई इस बात की गारंटी दे दे कि ए, बी और सी अभाज्य है तो मैं कह दूंगा कि संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखा गया है। जैसे यहां पर ए बी सी अभाज्य कहा जा रहा है ना, तो इसका मतलब संख्या को अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखा गया है। और हमने भी तो अभाज्य गुणनखंड करना सीखा है, तो यहां पर जो संख्या दी गई है उसके अभाज्य गुणनखंड करना है। अब कुछ लोग तो संख्या को देखकर ही डर जा रहे होंगे, अरे बाप रे छह अंकों की संख्या है एक लाख छह हजार चार सौ अस्सी। तो जब आप अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो जल्दी ही निपट जाएगी, क्योंकि जैसे ही दो तीन पांच सात के बाद ग्यारह का आगमन होता है तो ग्यारह तेरह के गुणा करने पे संख्याएं छह सात अंकों में ही चली जाती हैं। तो आइए जल्दी से हम भी करते हैं अभाज्य गुणनखंड आपके साथ। तो एक लाख छह हजार चार सौ अस्सी है, इसके हमें अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो अभाज्य गुणनखंड का मतलब है दो से भाग देना, दो पंचे दस, दो तिहाई छह, दो दूनी चार, दो चौके आठ, जीरो। फिर दो से, देखिए कैलकुलेशन करते वक्त खुशी आनी चाहिए, है ना, खुशी ना चाहते हुए भी एकदम मुंह खोल दो। और जब तक कैलकुलेशन को एक्सेप्ट नहीं करोगे खुशी से, तब तक कैलकुलेशन कहीं पे धोखा देने के लिए तैयार है, कहीं पर भी एग्जाम में धोखा दे सकती है, तो उसका सम्मान करो, नहीं तो एग्जाम में आता हुआ सवाल खराब कर देगा। दो दूनी चार, दो छंग बारह, दो छंग बारह, दो दूनी चार, जीरो। फिर दो से कट रहा है, दो एक कम दो, दो तिहाई छह, दो तिहाई छह, दो एक कम दो, जीरो। फिर दो से कट रहा है, दो छंग बारह, दो छंग बारह, दो पंचे दस, दो पंचे दस। अब दो से नहीं कट रहा है, पांच से दिख रहा है, पांच से काटेंगे, पांच एक कम पांच, एक और छह से पांच तिहाई पंद्रह, पांच तिहाई पंद्रह, पांच एक कम पांच। तेरह सौ इकतीस इंपॉर्टेंट वैल्यू है, किसका घन है, ग्यारह का, तो ग्यारह से काटेंगे, फिर ग्यारह से कट रहा है और फिर ग्यारह से कट रहा है। और देखिए ये मुझे देखना नहीं था किससे कट रहा है, इस सवाल का जब मैं अभाज्य गुणनखंड करूंगा, अच्छा यहां तो दिया नहीं एबीसी, तो ये मैंने अभाज्य गुणनखंड कर लिया। तो जब मैंने अभाज्य गुणनखंड किया तो मैंने देखा कि दो कितनी बार आ रहे हैं, चार बार। दो कितनी बार आ रहा है, चार बार। दो कितनी बार आ रहा है, चार बार। दो कितनी बार आ रहा है, चार बार। पांच कितनी बार आ रहा है, एक बार। और ग्यारह कितनी बार आ रहा है, दो बार। ठीक, ये तो साफ साफ मैं ये कहना चाहता हूं कि जब हमने इस संख्या के अभाज्य गुणनखंड किए तो हमने ये बताया दुनिया को कि दो चार बार आता है, पांच एक बार आता है, ग्यारह दो बार आता है। और यही आपके सवाल में संख्या दी गई थी और ये कह रहा है कि इस संख्या के जब अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो ए चार बार आ रहा है, बी के ऊपर कुछ नहीं लिखा है, कुछ ना लिखने का मतलब एक बार लिख सकते हैं, और सी यहां पर ये दो होगा, है ना, यहां पर दो होगा, दो नहीं तीन, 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 ग्यारह तो आ रहा है तीन बार, मैंने गड़बड़ कर दिया। ये तो सवाल कह रहा था कि ए चार बार आ रहा है, हमने बताया दो आ रहा है चार बार। सवाल कह रहा था बी एक बार आ रहा है, मैंने बताया पांच एक बार आ रहा है, सी तीन बार आ रहा था, मैंने बताया ग्यारह तीन बार आ रहा था। तो जब हम दोनों ही पक्षों के घातांकों की तुलना करेंगे, आधार की तुलना करेंगे, तो जो चार बार आ रहा है वो क्या है, दो, तो ए का मान दो के बराबर हो। एक बार कौन आ रहा है, पांच, बी किसके बराबर, पांच के बराबर। यहां सी तीन बार आ रहा है, हमने कहा ग्यारह तीन बार आ रहा है, तो सी का मान क्या होगा, ग्यारह के बराबर। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, दो, बी की वैल्यू कितनी आ गई, पांच, सी की वैल्यू कितनी आ गई, ग्यारह। तो ए बी सी की वैल्यू आ गई और यहां मुझसे इस व्यंजक का मान पूछा गया था, तो इस व्यंजक का मान अब मैं बता सकता हूं कैसे, ऐसे, कैसे, ऐसे। उसके लिए इसको हटाना होगा, नहीं तो कुछ लोगों की नजरें अभी यहीं पर होंगी कि क्या हो गया ये, है ना। तो हमसे पूछा गया है three A plus two B minus C, तो ए की जगह मैं कितना लिख सकता हूं, दो, ए की जगह दो, बी की जगह पांच और सी की जगह ग्यारह। तीन दूनी छह, पांच दूनी दस, माइनस ग्यारह, दस छह सोलह, सोलह में ग्यारह गए पांच। तो इस तरह से मेरा उत्तर इतनी मेहनत के बाद आ गया पांच, और मेहनत का फल मीठा होता है, इसीलिए मीठा है क्योंकि मेरा उत्तर सही है। और शिवम बघेल ने एकदम झंडा गाड़ दिया है, पांच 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 पांच। सुमित ने इसी पांच को सी से दिखाया है, सी बिल्कुल सही, सभी के उत्तर आए हैं सही, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। <clears throat> देखिए अनअकैडमी भी आपको कह रहे हैं amazing, amazing to see dedication of all the students. बिल्कुल I am really proud of you guys, बिल्कुल बहुत अच्छा लग रहा है कि आप एकदम session में लगातार बने हुए हैं। तो ये सवाल कैसा है, ये सवाल फिक्स है, इसे याद रखिएगा। ये सवाल कैसा है, फिक्स, और फिक्स सवाल को हमेशा रटा जाता है क्योंकि एग्जाम में जब ये आएंगे तो ये ऐसे ही आएंगे। आइए ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या होगा इसका जवाब, जल्दी से बताइए।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके स्क्रीन पर है। कह रहा है किसी त्रिभुज का आधार और संगत शीर्ष लंब पांच अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि इसका क्षेत्रफल 120 वर्ग सेंटीमीटर हो तो वह शीर्ष लंब क्या है। साधारण सा सवाल है, सूत्र पर आधारित है, जल्दी बताइए क्या होगा, बताइए क्या होगा इसका जवाब। आइए, तो ये भी सूत्र पर आधारित है, आपको पता होना चाहिए कि किसी त्रिभुज, देखिए त्रिभुज विशेषताओं के आधार पर अलग अलग होते हैं, कोई इसे समद्विबाहु कहता है, कोई इसे समबाहु कहता है, कोई इसे विषमबाहु कहता है, कोई इसे समकोण त्रिभुज कहता है। सभी त्रिभुज के विशेषताओं के आधार पर रूपरेखा अलग अलग होती है, इसीलिए सरलीकरण करके एक ही त्रिभुज के क्षेत्रफल, जैसे आदर्श त्रिभुज क्या है, विषमबाहु, उसके बारे में कुछ पता नहीं है, तीनों भुजाएं अलग अलग हैं, तीनों कोण अलग अलग हैं, है ना। तो उसका जो सूत्र होता है under root S S minus A S minus B S minus C, Heron formula आपको पता होगा, वही एक आदर्श सूत्र है। उसी में जब दो भुजाएं बराबर, तीन भुजाएं बराबर, एक कोण समकोण हो जाता है, तो हम भुजाओं के मान रख रख के सरल रूप दे देते हैं। इसका मतलब किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर आप किसी भी त्रिभुज के क्षेत्रफल में लगाएं तो आपका आने वाला उत्तर गलत नहीं होगा, बशर्ते क्षेत्रफल का फॉर्मूला बैठ जाए। जैसे अगर किसी त्रिभुज में मुझे लंब दे दिया जाए, जैसे यहां पर ये लंब है, लंब का मतलब मैंने बताया था ऊंचाई होती है, और ये इसका क्या है, आधार है, है ना, ये इसका क्या है, आधार। अगर किसी त्रिभुज में आधार दिया जाए और उसी आधार से मुझे त्रिभुज की ऊंचाई प्राप्त हो, तो मैं उस त्रिभुज का क्षेत्रफल इस प्रकार से निकाल सकता हूं कि एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, और ये ऊंचाई संगत ऊंचाई है, मतलब इसी आधार से ही होनी चाहिए, और ऊंचाई हमेशा लंब होती है, है ना। तो ये इस बात को याद रखिएगा। तो यहां पर कह रहा है किसी त्रिभुज का आधार और संगत शीर्ष लंब, संगत शीर्ष लंब का मतलब है इसी आधार से शीर्ष लंब है। तो ये पांच अनुपाते तीन में है, ये आपका आधार है और ये आपका शीर्ष लंब है जिसे हम ऊंचाई कहते हैं। तो इसे हमने मान लिया पांच एक्स, इसे हमने मान लिया तीन एक्स। तो हम जानते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, और यही क्षेत्रफल हमें दिया गया है एक सौ बीस, एक सौ बीस, यही क्षेत्रफल हमें कितना दिया गया है, एक सौ बीस।
तो काट देते हैं, पांच तिहाई पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, x into x, x square, आठ दूनी सोलह, तो x का मान क्या होगा, सोलह का वर्गमूल चार, सोलह का वर्गमूल चार, x का मान आ गया। तो वह शीर्षलंब क्या होगा, शीर्षलंब कितना था, तीन एक्स, और x की जगह जैसे मैंने चार रखा मुझे उत्तर मिल गया चार तिहाई बारह, और बारह ही सवाल का क्या होगा सही उत्तर, B is the right answer, B is the right answer, B is the right answer. Sandeep भी रेस में आ गए हैं, संदीप बिल्कुल सही जवाब है, बारह centimetre is the right answer. Sumit Kumar सही कह रहे हैं। आइए, तो ये एक सवाल है जिसे करने में आपको अच्छा लगेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, ABC is a triangle. Triangle का मतलब है एक आदर्श त्रिभुज। ABC is a triangle in which कोण C दिया हुआ है। If P is a point on side BC such that AP is equal to AC and angle BAP is equal to 30 degree, then angle B is equal to। इस तरह से पढ़ने पर आपको लग रहा होगा क्या क्या मैंने बोल दिया, कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा। तो ज्योमेट्री में शब्दों से नहीं चित्र से बात होती है। तो सबसे पहले एक डायग्राम बना लीजिए, सबसे पहले एक डायग्राम बना लीजिए, जैसा अच्छा गंदा आप बना सकते हैं, छोटा मोटा। मेरा बस मानना है कि डायग्राम बड़ा बनाइएगा और थोड़ा सा सुंदर सा बनाइएगा, ताकि कुछ भी उसमें आप अगर कंस्ट्रक्शन करें तो हर चीज आपको दिखाई दे और आपकी राइटिंग आप ही पहचान सकते हैं। यह है त्रिभुज एबीसी जिसमें कह रहा है कोण सी सत्तर है, तो ये वाला जो कोण है ये कितना है, सत्तर डिग्री। ये कोण कितना है, सत्तर डिग्री। यदि भुजा बीसी पर पी कोई बिंदु है, तो कोई बिंदु पी है तो कहीं पे भी डाल दीजिए, ये हम हमेशा बीच में ही डालते हैं और फिर सोचते हैं मध्य बिंदु होगा। यदि भुजा बीसी पर पी कोई बिंदु इस प्रकार है कि एपी बराबर एसी, अब एपी की बात कर रहा है तो ए से पी को मिलाना पड़ेगा, एपी बराबर एसी, एसी कहाँ है, ये एपी बराबर एसी, एपी बराबर एसी तथा बीएपी कोण दिया हुआ है, बीएपी ये वाला कोण दिया हुआ है कितना, थर्टी डिग्री, ये तो एंगल बी बराबर है, मुझे एंगल बी बताना है। बहुत कुछ दिया हुआ है आपको और बहुत तरीकों से आप इस सवाल को कर सकते हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। चलिए, त्रिभुज का सवाल है तो ये आपको हमेशा पता होना चाहिए, जो कि आपको पता है कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल हमेशा 180 होता है। ठीक, आप मुझे बताइए, अगर मैं केवल इस त्रिभुज को देखूं, किस त्रिभुज को, इस त्रिभुज को, जिस पर मैं ये ड्रैग कर रहा हूं, जिस पर मैं ये कर्व लाइन बना रहा हूं, ये ये एक त्रिभुज है। त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है और मैं जानता हूं कि त्रिभुज के अगर दो भुजाएं बराबर हैं तो दो कोण बराबर होंगे। अब वो दो कोण कौन कौन से होंगे, तो वो दो कोण कौन कौन से होंगे, उन दोनों बराबर भुजाओं के सामने वाले कोण। इसका मतलब इस भुजा के सामने कोण कौन सा है, ये वाला, और इस भुजा के सामने कौन सा कोण है, ये वाला। तो कहा जाता है कि त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर है तो तीनों कोण बराबर होंगे, और त्रिभुज की अगर दो भुजाएं बराबर है तो दो कोण बराबर होंगे, और दो कोण कौन से होंगे, उन बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण। तो यहां 70 है तो यहां पर भी कितना होगा, यहां पर भी कितना होगा 70, यहां पर भी कितना होगा 70। ठीक, अब 70 70 140 हो गया है तो ये वाला बचा हुआ कितना होगा 40, तो ये पूरा कोण कितना हो जाएगा 70। अब ये 70 है, ये 70 140 है तो यही बच रहा है, ये कितना होगा 40, तो कोण बी का मान आ गया 40, option number D, option number D, option number D 40। ठीक है, कहीं कहीं छोटी मोटी कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई इसलिए 50 आ रहा है। कई तरीकों से कर सकते हैं, जैसे ये 70 आ गया था, ये 30 था, तो इस त्रिभुज की अगर हम बात करते तो इस त्रिभुज के लिए बाएं कोण था और त्रिभुज का बाएं कोण विपरीत अंतः कोण के योगफल के बराबर होता है, 40 30 70, तो ये वाला कितना आएगा 40। ठीक, 40 40 40 40 इज द राइट आंसर। आइए नेक्स्ट, ये सवाल है बहुत अच्छा, जहां पर आप अपने आप को प्रूफ कर सकते हैं। ठीक है, विद इन रिक्वायर्ड टाइम। अगर कॉपी है, पेन उठा लिया है तो कलम की ताकत दिखाइए और जितनी जल्दी कर सकते हैं उस इस सवाल को करिए, क्योंकि देखिए ये वो यूनिक सवाल हैं जो एग्जाम में अगर आपको आएंगे तो समझ में नहीं आएंगे करना क्या है इनके साथ। तो बेहतर है कि आप पहले कर लीजिए। सरल सवाल आएगा तो सब कर लेंगे, जो पढ़ा है वो भी कर लेगा, जो नहीं पढ़ा है वो भी कर लेगा, लेकिन सवाल अगर थोड़े से अच्छे होंगे तो जो पढ़ कर गया है वही कर पाएगा। ठीक, सवाल कह रहा है कि यदि ये मान दिया गया है आपको ये, और कह रहा है ए प्लस बी का मान हो सकता है, जब गणित में सकना पूछा जाए तो इसका मतलब पॉसिबिलिटी है, हल्का सा दिमाग निकलेगा जरूर। ठीक है, पॉसिबिलिटी क्लियर नहीं दिख रहा है, क्लियर थोड़ा सा रेजोल्यूशन कम हो गया होगा शिवम शायद, बाकी मेरे मोबाइल पे भी क्लियर दिख रहा है। हल्का सा 360 तक रेजोल्यूशन बनाइए, आपको दिखेगा। फिलहाल मैं इसको बोर्ड पर लिख देता हूं। ये है under root six seven five divide under root nine four zero eight is equal to A by B. और आपसे जानना चाह रहा है कि ए प्लस बी का मान निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है। ठीक है, बताइए क्या होगा ये सवाल? बहुत ही अपने आप में यूनिक सवाल है, अपने आप में ये सवाल बहुत ही यूनिक है, जल्दी बताओ। आइए, मैंने आपको इस सेशन में दो से तीन सवाल ऐसे करवाए हैं जिसमें बार बार मैंने कहा है कभी भी अगर वर्गमूल निकालना है और वर्गमूल आपको अगर उसका नहीं याद है, चार का वर्गमूल दो, नौ का वर्गमूल तीन, लेकिन इन संख्याओं का नहीं पता है तो आप क्या करेंगे, आप उसके अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो अभाज्य गुणनखंड करता हूं मैं, छह सौ पचहत्तर के अभाज्य गुणनखंड करता हूं, पांच से कटता हुआ दिखाई दे रहा है, पांच से काटूंगा, पांच एक कम पांच, एक और सतहत्तर, पांच तिहाई पंद्रह, पांच पचे पच्चीस, फिर पांच से कट रहा है, पांच दूनी दस, पांच सत्ते पैंतीस, अब पांच से नहीं कट रहा है, तीन से कट रहा है, तीन नवा सत्ताईस, तीन त्रिक्का नौ और तीन एक कम तीन। फिर नीचे संख्या है नौ चार जीरो आठ, इसे काटेंगे, दो से काटेंगे, दो चौके आठ, दो सत्ते चौदह, दो चौके आठ, फिर दो से काटूंगा, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो पंचे दस, दो दूनी चार, फिर दो से कट रहा है, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो सत्ते चौदह, दो छंग बारह, फिर दो से कट रहा है, दो पंचे दस, दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से कट रहा है, ये दो सौ चौरानवे को काटेंगे, दो एक कम दो, दो चौके आठ, दो सत्ते चौदह, तीन से कट रहा है, तीन चौके बारह, तीन नवा सत्ताईस, अब सात से कट रहा है, सात सत्ते उनचास, सात एक कम सात। तो यहां पर मैंने देखा कि छह सौ पचहत्तर के जब अभाज्य गुणनखंड किए तो पांच दो बार आया, तीन तीन बार आया, पांच दो बार आया और तीन तीन बार आया। नीचे इस संख्या के अभाज्य गुणनखंड के दो कितनी बार आया, एक दो तीन चार पांच छह, दो छह बार आया, तीन एक बार आया और सात दो बार आया। ये बराबर है ए बाई बी के, ठीक, इतना तो इतना मुझे करना ही होगा, ना करने पर सवाल का उत्तर नहीं निकलेगा। तो इतनी कैलकुलेशन तो मुझसे इसने करवा ही लिया और आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत जरूरी सवाल है ये सब। देखिए, ये मैंने आपको बताया था कि जो गुणनखंड जोड़ों में होगा वो करनी छोड़ देगा। तो पांच दो बार है, तो पांच दो बार है तो एक पांच बाहर निकल जाएगा। अब तीन तीन बार है तो दो तीन में तो एक तीन बाहर आ जाएगा, एक तीन हमेशा करनी के अंदर ही फंसा रहेगा। बटे में नीचे दो छह बार है तो आधे बाहर आ जाएंगे, दो तीन बार बाहर निकल जाएगा, तीन एक बार है तो ये फंसा रहेगा, सात दो बार है तो एक सात बाहर निकल जाएगा और एक अंदर फंसा रहेगा, तीन ये आ जाएगा ये।
और दो की घात तीन को मैं लिख सकता हूं आठ, तो मैं आठ लिख देता हूं यहां पर डायरेक्टली ये। तो ये आ गया पांच तिहाई पंद्रह रूट थ्री और नीचे आ गया छप्पन रूट थ्री बराबर ए बाई बी। अब अगर मुझसे कोई कहता है ए प्लस बी का मान बताओ, तो मैं इन दोनों को जोड़ दूं, छप्पन रूट थ्री प्लस पंद्रह रूट थ्री आ जाएगा इकहत्तर रूट थ्री। ये अब ए प्लस बी का मान हो क्या सकता है ये पूछा गया था। तो इस बात को बताने के लिए आपको ये बात समझनी होगी। कौन सी बात? कि अगर दो संख्याएं ए अनुपाते बी दो अनुपाते तीन, तो इनका जो अनुपातिक योग होगा वो क्या होगा? अनुपातिक योग होगा पांच। आप यहां पर ए अनुपाते बी का मतलब अगर एक संख्या दो है तो दूसरी संख्या तीन होगी। अगर मैं दोनों में दो दो से गुणा कर दूं तो दो दूनी चार और ये हो जाएगा तीन दूनी छह। अनुपात के प्रत्येक पद में समान संख्या से गुणा करने पर अनुपात नहीं बदलता है। अब इनका योग कितना हो गया? दस। अगर मैं यहां पर पांच से गुणा कर दूं और यहां पांच से गुणा कर दूं तो अब योगफल कितना हो गया? पच्चीस। तो इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि जो सरल अनुपात था जिसका योगफल पांच था, अब जो भी योगफल आएगा वो उसका एक गुणज ही आएगा, पांच दस पच्चीस, मतलब पांच से कटने वाला ही होगा, है ना। तो आप कहेंगे हाँ सर एग्जाम्पल देते हैं तो समझ में आ जाती है। तो मैं वही कहता हूं कि गणित इज ऑल अबाउट एग्जाम्पल, कितने तरीकों से आप सवाल को देखते हैं। तो आप यहां पर रूट थ्री से रूट थ्री, अरे काटना था उड़ाना नहीं था, तो ये जो रूट थ्री था रूट थ्री से रूट थ्री आपने उड़ा दिया, है ना। तो यहां पर a अनुपाते b आ गया कितना? पंद्रह अनुपाते छप्पन। A plus B का अनुपातिक योग कितना होगा? इकहत्तर। तो अगर इकहत्तर होगा नहीं तो इकहत्तर का कोई गुणज होगा, मतलब a plus B का मान कुछ भी हो सकता है। इकहत्तर नहीं तो इकहत्तर का पहाड़ा पड़ी है, तो इकहत्तर के पहाड़े में ये तो नहीं आएंगे, ये तो नहीं आएंगे, ये तो नहीं आएंगे, इकहत्तर एकम इकहत्तर, तो a plus B का एक मान इकहत्तर भी हो सकता है। अच्छा सवाल था, क्या मेरी बात समझ रहे हैं? देखिए आपको लिंक मिल रहा है कमेंट्स में, join our official Telegram channel, please join the Telegram channel. उसमें आपको पीडीएफ मिलेंगी, आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मटेरियल मिलेगा जिसका यूज आप अपने सिलेक्शन के लिए कर सकते हैं। ठीक है, इकहत्तर होगा बिल्कुल। कौन सा ये ए माइनस बी कहां दिख गया? प्लस नहीं होगा, अच्छा प्लस ही है। एक तो कह रहे हो प्लस होगा नहीं और फिर उत्तर भी बता रहे हो, हाँ है ना। ए माइनस बी, ठीक है, ए, ए प्लस बी मुझसे भी कहलवा रहे हो।
ठीक है, चलिए इकहत्तर हो गया। आइए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, पूरक कोणों के एक युग्म में एक कोण दूसरे कोण का दो तिहाई है, छोटे कोण का संपूरक क्या है? पूरक और संपूरक क्या होते हैं, हमने पहली ही क्लास में चर्चा की थी। पूरक किसी एक कोण का नाम नहीं है, दो कोणों को जोड़ने पर अगर दो कोणों को जोड़ने पर अगर नब्बे मिल जाता है तो ऐसे कोणों के युग्म को हम पूरक कोण कहते हैं, जिसका नाम है कोटि पूरक भी। कोटि पूरक भी कहते हैं, कोटि पूरक कहें या पूरक कहें, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। और संपूरक का मतलब है कि दो कोणों को जोड़ने पर अगर कभी भी एक सौ अस्सी मिल जाए तो ऐसे कोणों को हम संपूरक कहते हैं। संपूरक का मतलब होता है सप्लीमेंट्री, तो ये है सप्लीमेंट्री और ये है कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है। ये तो कह रहा है पूरक कोणों के एक युग्म में एक कोण दूसरे कोण का दो तिहाई है, एक कोण दूसरे कोण का दो तिहाई है। तो माना एक कोण, चलिए थोड़ा सा बेसिक हम भी कर लेते हैं। माना एक कोण, माना एक कोण, तो माना एक कोण क्या है, हम ले लेते हैं अल्फा या ए ले लेते हैं। तो दूसरा कोण क्या होगा, दूसरा कोण क्या होगा भाई, एक कोण दूसरे कोण का दो तिहाई है, तो दो तिहाई हो गया इस कोण का। अब ये दोनों कोण पूरक कोण है, तो प्रश्नानुसार इन दोनों कोण को जब भी जोड़ा जाएगा, इन दोनों कोणों को जब भी जोड़ा जाएगा तो इनका योगफल कितना आएगा, नब्बे। क्यों नब्बे आएगा? क्योंकि ये दोनों कोण किस तरह के हैं स्वभाव में, तो हम कहेंगे पूरक कोण है। तो जोड़ लेते हैं, तीन एक कम तीन, तीन दो पांच, पांच ए बटे में तीन बराबर नब्बे, पांच से काटेंगे अठारह पंचे नब्बे, ए का मान कितना आ गया अठारह तिहाई, अठारह तिहाई आ गया चौवन, अठारह तिहाई चौवन, अठारह तिहाई चौवन। तो इसका मतलब एक कोण का मान आ गया चौवन और दूसरे कोण का मान आ गया, तीन से काटेंगे अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, तो आप देख रहे हैं ना चौवन और छत्तीस जोड़ने में कितना आ गया नब्बे। तो छोटे कोण का संपूरक ज्ञात कीजिए, छोटा कोण क्या है छत्तीस, और छत्तीस का संपूरक हमसे बोल रहा है, तो संपूरक का मतलब दो कोणों को जोड़ने पर एक सौ अस्सी आए, एक सौ अस्सी में एक छत्तीस है तो एक सौ अस्सी में छत्तीस घटाएंगे तो कितना आएगा एक सौ चौवालीस। तो इसका मतलब सही उत्तर क्या होगा सी। बहुत देर बाद आया चाउमीन, है ना, सुमित कुमार सी, ठीक है। तो ये इस सवाल को फिर से देख लीजिए, कुछ ज्यादा ही यहाँ पर हौच-पौच हो गया है। देख लीजिए, कह रहा है एक कोण दूसरे कोण का दो तिहाई है, तो अगर एक कोण अल्फा है तो दूसरा क्या होगा, इसका दो तिहाई। ये इन दोनों को जोड़ने पर कितना आएगा, नब्बे। क्यों? क्योंकि दोनों ही कोटि पूरक हैं। जोड़ देते हैं, तीन एक कम तीन दो पांच बटे में तीन बराबर नब्बे। तो पांच से काट दिया मैंने, अठारह पंचे नब्बे, तो अल्फा का मान कितना आ गया, चौवन। अगर अल्फा का मान चौवन आ गया है तो दूसरा दो बटे तीन अल्फा है, ये दो बटे तीन गुणे चौवन, तीन से काटूंगा तो अठारह दूनी छत्तीस। तो ये दो जो कोटि पूरक कोण थे उनका युग्म था चौवन और छत्तीस, ये कोटि पूरक कोण थे। कह रहा है छोटे वाले कोण का संपूरक बताओ, तो छत्तीस का संपूरक क्या होगा, एक सौ चौवालीस, हमसे यही पूछा गया था, है ना। ये जिसको हमने पूरा बोर्ड भरकर इस तरह से देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये very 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 much important. Shivam सही जवाब है, रवि बिल्कुल सही जवाब है, सुमित, रवि सभी का सही जवाब आ रहा है। तो आइए, ये इस session का लास्ट सवाल है, लास्ट बोल देता हूं ताकि एक लंबी सांस ले पाए, जबकि विद्यार्थी जीवन में सांस नहीं लेना मना है। X square minus three x minus forty. आइए आपको द्विघात समीकरण के दो गुणनखंड कैसे निकालते हैं जल्दी से बताता हूं मैं आपको। X square plus thirteen x plus forty और x square plus x minus बीस। अगर द्विघात समीकरण है और द्विघात समीकरण द्विघात समीकरण के दो गुणनखंड आप निकालना चाहते हैं तो ये जो कांस्टेंट नियतांक होते हैं इसके दो गुणनखंड करिए, पांच अट्ठे चालीस, और दो गुणनखंड आपको इस तरह से करना है कि उनको जोड़ने या घटाने पर x का गुणांक प्राप्त हो जाए। तो आप देख रहे हैं आठ पांच गए तीन, यहां पर हमने क्या किया, आठ पंचे चालीस, आठ पांच तेरह, बीस को किया हमने चार पंचे बीस, पांच में चार घटाएंगे, x का गुणांक एक आ जाएगा। गुणांक का मतलब जो x के साथ संख्यात्मक मान दिया हुआ है, ठीक। तो क्या मैं दोनों पांच और आठ ले लूं? नहीं, दो गुणनखंड तो ले लिया, लेकिन उसको इस तरह से लेना है कि जोड़ने पर x का गुणांक आए जो कि क्या है माइनस तीन, और इन्हीं का गुणा करने पर क्या है माइनस का चालीस।
तो दोनों ही प्लस में है, प्लस प्लस का गुणा करूंगा तो माइनस तो नहीं आएगा, तो माइनस कब आएगा, जब एक माइनस में हो एक प्लस में हो, और मुझे दोनों को जोड़ने पर माइनस तीन भी लाना है, तो बड़ा वाला माइनस में लूंगा, छोटा वाला प्लस में लूंगा, तभी माइनस आठ और प्लस पांच को जोड़ेंगे तो आठ पांच गए तीन, बड़ी संख्या के पास माइनस है तो माइनस तीन आएगा, और प्लस माइनस माइनस आठ पंचे चालीस। इसका मतलब कि मेरे दो रिक्वायर्ड गुणनखंड आ गए, प्लस पांच माइनस एट, और x का मान क्या आ जाएगा, इसी चिन्ह को पलट के रखिएगा, माइनस पांच और प्लस का एट। क्या सीखा हमने, यहां दिखाता हूं मैं आपको। अगर मैं दोनों ही प्लस में ले लूं तो यहां तो बात बन जा रही है आठ पांच प्लस का तेरह और आठ पंचे चालीस प्लस का चालीस, तो x के दो मान आ गए, आठ दोनों के चिन्ह बदल देंगे, माइनस आठ और माइनस पांच। यहां देखते हैं, अब पांच चौके बीस प्लस का तो नहीं आ रहा है, माइनस का आ रहा है, तो एक को माइनस में एक को प्लस में ले लेता हूं, तो गुणा करने पे पांच चौके बीस प्लस माइनस माइनस और पांच में चार घटाऊंगा, एक बड़ी संख्या का प्लस है तो प्लस का एक आएगा, इसका मतलब ये रिक्वायर्ड गुणनखंड है। चिन्ह बदल के लूंगा, प्लस का चार माइनस का पांच, तो यहां पर हर जगह x बराबर माइनस पांच, x बराबर माइनस पांच, x बराबर माइनस पांच, तो x बराबर माइनस पांच और माइनस पांच को जब इधर लाऊंगा तो ये प्लस का हो जाएगा, x plus पांच बराबर जीरो, ठीक। तो ये x का मान था और ये x plus पांच गुणनखंड के रूप में आ गया। तो आपसे पूछा था सार्व गुणनखंड, कॉमन फैक्टर, तो सभी में कॉमन क्या है, x plus पांच, सभी में कॉमन क्या है, x plus पांच, x plus पांच होगा सर जी। बिल्कुल, सुमित कुमार, रवि चौहान, सभी का उत्तर सही आ रहा है और जितने भी हमारे स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हुए हैं सभी के सही उत्तर आ रहे हैं। तो चलिए, जैसा कि मैंने कहा था ये एक लास्ट सवाल है और इस सवाल के साथ इस सेशन को हम फिनिश कर रहे हैं आज। आपने जो पेशेंस दिखाया और जो एक डेडिकेशन दिखाया थ्रू the session, शुरू से आखिरी तक बने रहे, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे विश्वास है कि कुछ ना कुछ छोटी बड़ी चीजें आपने जरूर सीखी होंगी और मैं कहना चाहूंगा कि इस सेशन को शेयर जरूर करिएगा। और 10 से 12 डेली मेरी क्लास चल रही है, तो 8 से 12, 8 से 10 राम सर ले रहे हैं, 10 से 12 मैं ले रहा हूं, और 12 के बाद जो कि अभी 5 मिनट बाद, तब तक जाइए पानी वानी पी लीजिए। अब राजीव सर की साइंस स्पेशल क्लास शुरू होने वाली है। आप तो जानते ही हैं राजीव सर अपने आप में one of the best faculty in science, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही काफी है, कल मिलते हैं, मुलाकात कल होगी।